तो देखिए अब हम विवित प्रश्ण वली प्रारम करते हैं सबसे पहले प्रश्ण को यहाँ पर हम पढ़ते हैं आपको बोला गया है XY तल में X अच्छी की धनात्मक दिसा के साथ वामा वर्त दिसा में 30 अंस का कौण बनाने वाला मात्रक सजिस लिखिए तो देखिए सबसे पहले तो आपको बोला गया है कि XY तल की बात की गई है तो हम XY तल अर्थाथ एक दूर विमिय तल हमको बनाना है तो वो तो देखिए हम आसानी से बना सकते हैं यह देखिए आपने Y-axis बना दी और इस तरीके से देखिए यह आपके पास X-axis हो गई अर्थाथ एकस अच्छ हो गई अब आपको बोला गया कि XY तल में X-Aच्छ की धनात्मक दिसा के साथ वामा वर्त दिसा में 30 अंस का कौण बन रहा है तो वामा वर्त दिसा में यह दे 30 का कौण आपके पास बनना है तो अर्थाथ कुछ इस तरीके से आपके पास यह हो जाएगा और यह देखो आपके पास यह 30 हो गया अब आप यह देखो कि आपको बोला गया है कि मात्रक सदिस आपको लिखना है मात्रक सदिस यदि आपको लिखना है इसका मतलब यह हुआ कि उस सदिस का मापांक है या आप बोल सकते हैं उस सदिस का परिमार एक है अब आपने सीखाता जो परिमार होता है बेसिकली वो उस सदिस की लंबा ही होती है आखिर वो सदिस कितना लंबा है तो जैसे अगर माल लेजेगा ये बिंदू O है और ये बिंदू P है तो इसका मतलब O P अगर हम एक सदिस लिखने हैं तो उसका परमाण आपके पास एक होना चाहिए यह हम इसलिए बोल पा रहे हैं क्योंकि बोला गया मातरक सदिस लिखना है मातरक मतलब एकाई सदिस तो इसका मतलब परमाण एक हो गया तो अब इसका मतलब ये दूरी एक हो गई तो आपको P का एक तरीके से निर्दे सांग लिखने हैं बात में हम उसको वेक्टर की तरह लिखेंगे अरसा सदिस की तरह लिखेंगे तो आप देखोगे अगर आप यहाँ पर एक लंब खींज़ते हैं तो यहाँ से देखो अगर ये बिंदू M है तो O M देखिए आपके पास हो जाएगा एक कॉस तीज अंस यह हमने इसलिए लिखा कि देखो O M इसका 26 घटक हो जाएगा तो देखिए O M बराबर एक गुणा कॉस तीज अंस होता है अंडरूट तीन बट्टे दो एक का गुणा किया तो बेसिकली यह ही आए आपके पास O M अब बात करते हैं कि P M क्या होना चाहिए तो P M देखिए इसका उर्दवादर घटक हो जाएगा अर्थाथ वर्टिकल कंपोनेंट तो यह हो जाएगा एक गुणा साइन तीसंस अब देखिए साइन तीसंस एक बट्टे दो होता है तो इस तरीके से आपके पास P M भी आ गया जो कि एक बट्टे दो के बरावर आ गया तो अब यह जो P के नर्दे सांग होते हैं बिसिकली वो तो X,Y इस तरीके के होते हैं और X जो है वो OM है और PM जो है वो Y के रूप में है तो इसलिए देखिए आपके पास जो यूनिट वेक्टर हो जाएगा OP अगर हम बोले तो वो आपके पास हो जाएगा अंडरूट तीन बटे दो अब देखिए यह X अच की तरफ है तो यह I के आप आपने लगा दिया प्लस Y H की डाइरेक्शन में एक बटे दो है तो एक बटे दो J के आप लिख देंगे आप देख सकते हैं इसका अगर आप मात्रक भी निकालेंगे अर्थाद इसका मापंग निकालोगे तो वो आपके पास एक ही आएगा तो यही आपका प्रशन संख्या एक का उत्तर हो जाएगा चलिए अब हम प्रशन संख्या दो पर आजाते हैं प्रश्न संख्या 2 में आपको बोला गया है कि बिंदु P जिसके नर्दे सांग X1, Y1, Z1 दिये हुए हैं और Q जिसके नर्दे सांग X2, Y2, Z2 दिये हुए हैं को मिलाने वाले सदिस के अधिस घटक और परिमाल ग्याद कीजिए तो यहाँ पर आप यह देखो कि आपके पास बिंदु P के नर्दे सांग दिये हुए हैं X1, Y1, Z1 Q के नर्दे सांग आपके पास दिये हुए हैं X2, Y2 और Z2 अब आप यह देखो कि इनको मिलाने वाला एक सदिस होगा तो वो P Q वेक्टर इस तरीके के से कुछ होगा अब देखे कुछ चात्र यह भी बोलेंगे सर्फ P Q के हम तो QP भी बोल सकते हैं तो हाँ बिल्कुल QP बोल सकते हैं इसमें कोई दोराए नहीं है तो इस तरीके से आप यह देखो कि अगर हम P Q ले लें आप QP भी लेकर भी कर सकते हैं थोड़ा सा अंतर आएगा लेकिन वो दोनों उत्तर आपके पास सही हो जाएंगे तो हमने सीखा था P Q वेक्टर अगर आपको लिखना है तो लिखोगे Q के स्थिति सदिस माइनस P का स्थिति सदिस तो अब आप यह देखो Q का स्थिति सदिस अगर आप लिखोगे तो वो है आपके पास X2 Y2 Z2 और थाथ IJK में लिखोगे तो यहा जाएगा X2 I cap plus Y2 J cap plus Z2 K cap माइनस P का स्थिति सदिस देखे यहां से आप लिखोगे X1 I cap plus Y1 J cap plus Z1 K cap तो देखिए आपने PQ वेक्टर एक तरीके से लिख लिए अब इसको थोड़ा सरल कर लेते हैं तो देखिए यह आपके पास आजाएगा X2 माइनस X1 I cap और साथ आप I1 के पुडांक होगे एक साथ लिखिए देखिए J यहां पर भी है और यहां पर भी है उसके पास X1 माइनस X2 I cap Y1 माइनस Y2 J cap तथा Z1 माइनस Z2 K cap कुछ इस तरीके से आता तो अब यह देखो कि आपको बोला गया कि जो मिलाने वाला सदेस है अर्थाथ PQ वेक्टर है इसके अदेस घटक लिखिए तो इसलिए अब देखिए PQ वेक्टर के अदेस घटक अब देखते है अदेस घटक क्या होते है तो देखे जो I, J तथा K के गड़ांक होते हैं उन्हीं को हम अदेस घटक बोलते हैं क्योंकि आप जानते हैं अदेस का मतलब तो यह है कि जिसकी direction ना हो, जिसकी दिसा ना हो केवल परिमाड हो, तो घटक मतलब यह I का गड़ांक J का गड़ांक और K का गड़ांक तो इस तरीके से देखिए अदेस घटक आपके पास आजाएंगे X2-X1 कॉमा, दूसरा एक घटक आजाएगा Y2-Y1 तथा एक घटक आपके पास आजाएगा Z2-Z1 इसका परिमाड गयाद करना है अर्थाथ PQ सदिस जो है आपके पास उसका परिमाड गयाद करना है तो परिमाड के लिए आपने सीखा था अंडरूट लगाते हैं अब आप देखिए I का जो गड़ांक होगा आप उसका वर्ग करोगे तो देखो आई का गुडांग है x2-x1 तो इसका वर्ग आप करोगे प्लस इसी तरीके से आएगा y2-y1 इसका होल स्क्वाइर प्लस आपके पास आजाएगा z2-z1 और इसका होल स्क्वाइर तो इस तरीके से आपके पास pq वेक्टर का परिमाड भी आ चुका है अब देखे हम प्रशन संक्या 3 पर आ जाते हैं प्रशन संक्या 3 में आपको बोला गया है कि एक लड़की पश्चिम जिसा में 4 किलोमेटर चलती है उसके पश्चाथ वेह उत्तर से 30 अंस पश्चिम की जिसा में 3 किलोमेटर चलती है और रुख जाती है प्रस्थान के प्रारंबिक बिंदु से लड़की का विस्थापन ग्याद कीजिए तो यहाँ पर आप ये देखो कि हम एक-एक भाग का अर्थात एक-एक लाइन जो लिखी हुए एक-एक करके उसको समझती हो और इसको डौ करते रहेंगे तो आपको बोला गया है कि लड़की पस्चिम जिसा में 4 किलोमेटर चलती है तो मान लीजेगा कि लड़की का प्रारंबिक बिंदु ये है बिंदु O अब पस्चिम जिसा में 4 किलोमेटर चल लई है इसका मतलब ये हुआ कि लड़की पस्चिम दिसा में मतलब बाई और चलेगी क्योंकि पस्चिम दिसा बाई और होती है और ये आपके पास 4 किलोमेटर हो गया अगर आप ये दूरी देखें मान लिजे का वो बिंदू A पर पहुंच गई फिर बोला गया कि इसके पस्चाद वह उत्तर से तीसंस पस्चिम की दिसा में तो अगर आप देखें इस बिंदू पर अगर हम गौर करें तो उत्तर से तीसंस पस्चिम की दिसा में तो सबसे पहले मैं बिंदू A पर 4 दिसाय बना लेता हूँ तो देखो यह आपके पास हो जाएगी उपर उत्तर हो गई, नीचे दच्छड हो गई दाएं आपके पास पूर्व हो गई और बाएं आपके पास देखो यह पश्चम आ गई अब यह देखो मैंने बिंदू A पर बनाया है बैसे बनाने की ऐसे कोई यह प्रश्ण में नहीं बोला गया बनाने को लेकिन हम अपने समझने के लिए बना रहे है फिर आपको बोला गया कि उत्तर से तीस अंस पश्चम की दिसाम में तो देखो उत्तर से करना है पश्चम की दिसाम में उत्तर यहाँ पर है नौर्थ, पस्चिम यहाँ पर है डगलू, मैं A बिंदू के लिए बना रहा हूँ, तो 30 अंस पस्चिम की दिसामें उत्तर से, मतलब कुछ इस तरीके से आपके पास आएगा, तो यह देखो basically आपके पास कुछ इस तरीके से यह आ जाएगा, और अब पर चलती है, तो इसका मतलब अगर आप मान लिजेगा बिंदू P पर पहुंच गए, तो यह 3 किलोमेटर हो गया, A P, वेक्टर की लंबाई, फिर बोला गया है, प्रस्थान के प्रारमिक बिंदू से लड़की का विस्थापन ग्याद कीजिए, तो प्रस्थान के प्रारमि बिंदू से प्रारमिक बिंदू के बीच की दूरी होती है, सीधे सरल देखाम है, जबकि दूरी जो होती है, दूरी आपके पास O, A, फिर A, P आप चले, जबकि विस्थापन होगा, सीधे O, P के बराबर, अब समय लेते हैं कि एक तरीके से आपको P का इस्तिती सदिस ग्या अर्थाल 0,0, फिर आप ये देखो, कि ये जदि हम A पर आये हैं, तो ये तो दूरी हमारे पास 4 हो गई, अब अगर आप ये देखो, कि अगर हम P बिंदू के नर्गे सांग देखे हैं, तो देखिए, अगर ये बिंदू M हो गया, अगर हमने P से लंब डाला, तो ये मान ल कि ये ये तीसंस है, तो ये आपके पास साथंस हो गया, तो O A, देखो, ये 4 है, और am ये ये हम देखेंगे, तो ये AP का 36 गटक हो गया, अर्थात 3 कॉस 6 अंस, तो देखो, 4 प्लस 3, कॉस 7 हंस कमान होता है, एक बटे दू, तो ये आगै 4 प्लस 3 बटे दू, जो सरल करने पर आपके पास 11 बटे 2 आजाएगा इस तरीके से आपके पास OM दूरी आगई 11 बटे 2 अगर आप देखना चाहते हैं मातर क्या होगा तो basically किलोमेटर में आएगा आपके पास अब आप ये देखो कि यहाँ से आपको ये देखना है कि जो PM है वो आखिरकार कितना होगा तो देखे PM कितना होगा उसको हम समझे लेते हैं PM अब देखो PM जो होगा वो AP जो सदिस है उसका vertical component अर्थात उर्दादर घटक हो जाएगा तो आप उसको लिखेंगे 3 sin 60 अर्थात 3 under root 3 बटे 2 तो इस तरीके से आपके पास यह आ गया तो अभी आप यह देखो कि आपको P बिन्दू का नर्दे सांग एक तरीके से पता लग जाएगा अब वो कैसे पता लगा तो उसको समय लेते हैं तो देखिए जो P बिन्दू का नर्दे सांग है यह हम बोल सकते हैं P का इस्तिती सदिस अब यह देखो P का जो इस्तिती सदिस है अब आप O से बाइं तरफ चल लेते अर्थाथ माइनस X अच्छी की डाइरेक्शन में अगर आप देखें तो तो यह आजाएगा माइनस 11 बटे 2 I cap प्लस इसी तरीके से देखो यह Y अच्छी में डाइरेक्शन में हो जाएगा तो 3 अंडरूट 3 बटे 2 J cap तो इस तरीके से यह आपके पास P का इस्तिती सदिस आजाएगा अब आप यह देखो कि आपको तो बोला गया है कि आपको प्रस्थान के प्रारभ्मिक बिंदू से लड़की का विस्थापन गयाद करना है अर्थाथ आपको तो O P Vector एक तरीके से गयाद करना है तो इसलिए देखिए O P Vector यह आपके पास हो जाएगा P का इस्तिती सदिस माइनस O का इस्तिती सदिस आप चुंकि आप देखू O जो है वो तो आपके पास मूल बिंदो है इस तरीके से आप इसको हटा दीजेगा क्योंकि वो मूल बिंदो है अर्थाथ 0,0 ही होगा तो यह आजाएगा माइनस 11 बटे 2 आई केप प्लस 3 अंडरूट 3 बटे 2 जे केप माइनस O का इससी सदी से 0 आई केप प्लस 0 जे केप क्योंकि 0,0 था वो मूल बिंदो तो यह बेसिकली आपके पास वही आएगा अर्थाथ माइनस 11 बटे 2 आई केप प्लस 3 अंडरूट 3 बटे 2 जे केप और यही आपका ये उत्तर हो जाएगा अब अगर आपको दूरी निकालनी है विस्थापन में कितनी दूरी हुई बेसिकली तो इस तरीके से आप देखिए OP वेक्टर का परिमार आपको निकालना होगा क्योंकि दूरी मतलब उस वेक्टर की लंबाई कितनी है तो देखिए ये आपके पास आजाएगा अंडरूट के अंदर माइनस ग्यार बटे दो का होल स्क्वाइर अर्थाद 21 बटे चार प्लस तीन अंडरूट तीन बटे दो का होल स्क्वाइर अर्थाद 27 बटे चार तो देखो यह आपके पास आगया अंडरूट में 128 बटे 4 जब आप इसको हल करोगे तो यह आगया आपके पास 32 अर्थाथ 4 अंडरूट 2 और मात्र काकर लिखना चाहते हो तो एकाई गर के आप लिख सकते हो तो अगर आपको वेक्टर लिखना है कि वो क्या वेक्टर होना चाहिए विस्थापन वेक्टर या विस्थापन सजिस तो यह आजाएगा माइनस 11 बटे 2 आई कैप प्लस 3 अंडरूट 3 बटे 2 जे कैप और यदे आपको इसकी दूरी लिखनी है तो वो आपके पास 4 अंडरूट 2 एकाई हो जाएगी चलिए अब हम प्रशन संख्या 4 की ओर बढ़ते हैं यदे वेक्टर A बराबर वेक्टर B प्लस वेक्टर C है तब क्या यह सत्य है कि वेक्टर A का परमार बराबर वेक्टर B का परमार प्लस वेक्टर C का परमार फिर आपको अपने उत्तर की पुष्टी भी करनी है तो देखी सबसे पहले तो आपको बोला गया है कि एक यह कंडिशन दियो हुई है कि A vector बराबर B vector plus C vector तो सबसे पहले तो आप ये धान रखें कि हमने आपको दो vector उंको जोड़ना पहले ही सिखाया है देखिए कैसे हम जोड़ते हैं इसको तो आप देखो B vector plus C vector मिलकर A vector बनना है तो देखिए आपने माल लिजेगा एक vector ये बनाया इसी तरीके से माल लिजेगा आपने एक vector ये बनाया और आपने एक vector देखिए ये बना दिया अब आप ये देखो कि माल लिजेगा हमने इसको B vector बोल दिया इस जिसा में इस जिसा में हमने देखिए C vector बोल दिया और इस जिसा में हमने A vector बोल दिया तो हमने आपको बताया था कि देखो कि ये प्रारंबिक बिंदू है और ये इस जिसा में चला मतलब ये टेल हो गया मतलब अन्तिम बिंदू आ गया फिर इसी यहां से प्रारंबिक बिंदू श्टार्ट हुआ और इस जिसा में आपके पास चला तो ये B प्लस C और देखो यह जैसे ये माल लिजेगा आपके पास हो गया बिंदो B, ये हो गया A और ये हो गया C, आप कुछ भी नाम लिख सकते हैं, वो तो Seats में लिखने हैं, ये तो पूरा आपके उपर निर्वर करता हैं, अब आपसे बोला गया है कि क्या यह सकते हैं कि वेक्टर A का परिमार बरावर वेक्टर B का परिमार प्लस वेक्टर C का परिमार, अब आप ये समझे कि अगर हम वेक्टर A का परिमार लेखें, तो आखिर इसका मतलब क्या है, ये रिपरजेंट क्या करता है, पहले उसको समय लेते हैं, तो वेक्टर A का परिमार मतलब, तो देखो, जो C से B के बीच की दूरी है, वो वेक्टर E का परमाण हो जाएगी, इसी तरीके से अगर हम देखें, वेक्टर B क्या होगा, तो देखें, वेक्टर B आपके पास AC वाली भुजा की लंबाई हो जाएगी, कुछ आतर C ये बोलेंगे, लेकिन कोई बात नी दोनों सही है, AC वोलो या C वोलो लंबाई दोनों की समान ही होगी, अब इसी तरीके से अगर हम देखें, तो C वेक्टर का परमाण, देखें, ये आपके पास हो जाएगा, A, B वाली भुजा की लंबाई, तो आपने देखा, कि A वेक्टर का परमाण, B वेक्टर का परमाण, और C वेक्टर का परमाण क्या होता है, अब आप ये देखो, कि ये तो देखें, वेक्टर लिखे थे, तो आपने देखा, कि एक तरुबुज बनना था, एक तरुबुज को फॉलो करता है, ये हमें पता था, और हमने देखो, आपके सामने बना कर भी दिखाया है, देखो, तो इसका मतलब यह है कि वेक्टर A का परमाल अर्था B C वाली भुजा बराबर हो जाएगी लंबाई में A C वाली भुजा प्लस A B वाली भुजा कि इसका मतलब तो यह हुआ अगर हम देखें यहां से तो मैं लिख भी देता हूँ अब आप यह देखो कि हमने यह भी पढ़ा था कि अगर तीन बिंदों में दो दो बिंदों की बीच की दूरी जो भी होगी तो एक बिंदो की बीच की दूरी बाकी दो बिंदों की बीच की दूरी के योगफल के बराबर हो जाएगी तो हम बोलते थे कि वो बिंदू सर्रेक होते थे लेकिन यहाँ पर तो आप देख रहे हैं कि त्रकोर में आएंगे अर्था त्रवोज बनाएंगे तो ऐसा तो कभी संभवी नहीं है तो इस तरीकी से आप बोल पाएंगे कि इसलिए वेक्टर A का परमाड वेक्टर B का परमाड प्लस वेक्टर C का परमाड जो आपको दिया हुआ है यह आसक्ति यह आप बोल सकते हैं गलत कथन है और देखे हमने आपको बता भी दिया क्यों ऐसा है क्योंकि आप देखो आपके पास एक त्रवोज बनना है जबकि अगर ऐसे लिखा हुआ है तो इसका मतलब यह है कि यह तीनों वेक्टर सर्रेखी है वेक्टर है जबकि ऐसा तो संभवी नहीं क्योंकि त्रवोज बनना है या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि कि किसी भी त्रवोज में जो बड़ा वाला वेक्टर होता है वो हमेशा बाकी दो छोटे वाले वेक्टरों के परमार से अधेख होता है जो बड़ा वेक्टर होता है वो बाकी दो वेक्टरों के परमार से छोटा होता है तो आपके पास यह बेसिकली सही खतन है यह सत्य कथन हो जाएगा क्योंकि किसी भी तुरुपज में आपको पता है कि किनी भी दो बजाओं का यूग तीसरी बजा की से बड़ा ही होता है हम इसा तो यह सत्य कथन है लेकिन आपको तो इस कथन के बारे में बोला गया था तो इसलिए असत्य हो गया और हमने अपने उत्तर की पुष्ठी भी आपको बता दी है चलिए अब हम आगया जाते हैं प्रश्न संख्या 5 पर तो देखिए प्रश्न संख्या 5 में आपको बोला गया कि X का वहमान ग्याद कीजिए जिसके लिए X कोष्टक में I cap प्लस J cap प्लस K cap एक मातरक सदिस है सबसे पहले तो आप ये देखिए कि मातरक सदिस का मतलब क्या होता है तो मातरक सदिस या एकाई सदिस या बात हम पहले ही आपको पता चुके हैं इसका मतलब होता है कि ऐसा सदिस जिसका परिमार एक हो तो अगर माल लीजेगा हमने माल लिया वेक्टर ए यह जो आपको लिखा है हमने इसको वेक्टर ए माल लिया अर्थाद x i cap प्लस j cap प्लस k cap इसका मतलब यह हुआ कि वेक्टर ए अर्थाद ये जो था एक मात्रक सफदिस है अर्थाद वेक्टर A का परमार 1 हो जाएगा क्योगे हमने आपको बताये हैं मात्रक सफदिस या 11 सफ्दिस जब भी बोलेगा अर्थाद परमार 1 है या आपको खुद से समंझा होगा तो हम इसका परमार देखि एक के बराबर कर देते हैं, अब देखें इसका परमार के आएगा, तो अगर आप देखें तो इसको हम x i cap प्लस x j cap प्लस x k cap लिख सकते हैं, तो देखो, परमार लिखते हैं यहाँ पर, तो under root में i cap का गुणांक x है, तो x cover करेंगे x square, प्लस j cap का गुणांक b x है, तो इसका वर करेंगे, यह भी x square आ गया, प्लस k cap का गुणांक x है, तो इसका square करेंगे, तो यह भी x square आ गया, बराबर 1 आ गया तो इस तरीके से under root में, देखो, यह 3x square आ गया, और यह 1 के बराबर आ गया तो अब आप देखो कि आपको तो x कमान चाहिए लेकिन ये तो अंडरूट में आ रहा है तो अब आप दोनों तरफ वर्क कर दो तो 3x square बरावर आपके पास 1 आ जाएगा तो x square बरावर 1 बटे 3 आ जाएगा अब चुंकि आपको तो x कमान चाहिए तो इस तरीके से आपके पास x कमान 1 बटे अंडरूट 3 और देखो square था x का और वो 1 बटे 3 के बरावर था x कमान नकालोगे तो इस प्लस माइनस आएगा तो यहाँ से आपको x कमान आ गया x बरावर प्लस माइनस 1 बटे अंडरूट 3 होना चाहिए तो देखी प्रश्ण संख्या 6 को हम पढ़ते हैं अब सदिसों a वेक्टर बरावर 2 i केप प्लस 3 j केप माइनस के केप और b वेक्टर बरावर i केप माइनस 2 j केप प्लस के केप के परिणामी के समान तर एक ऐसा सदिस ग्याद कीजिए जिसका परिमार 5 इकाई है लगा है a वेक्टर 2 i केप प्लस 3 j केप माइनस के केप और दूसरा वेक्टर दिया हुआ बेक्टर i केप माइनस 2 j केप प्लस के केप अब आप देखिए आपको बोला गया कि इनके परिणामी के समान तर तो परिणामी का मतलब क्या है उसको समझ लेते हैं तो अगर आपके पास कभी भी 2 या 2 से ज़्यादा वेक्टर दिये हुए हैं अर्था सधिश दिये हुए हैं और आपसे परिणामी बोला जाए समानतर तो बाद में देखेंगे पहले परिणामी का मतलब समझ रहे हैं हम यहाँ पर तो जब भी 2 या 2 से ज़्यादा वेक्टरों का परेडामी पूछा जाए तो इसका मतलब होता है आपको उनको जोड़ना होता है तो इसलिए A वेक्टर तथा B वेक्टर का परेडामी वेक्टर आपके पास हो जाएगा यहां से A वेक्टर प्लस B वेक्टर तो यह हो जाएगा A vector plus B vector आताद इनको आप जोड़ देंगे तो देखो 2i cap plus 3j cap minus k cap यह हो गए A vector plus B vector i cap minus 2j cap plus k cap आगया इस तरीके साब आप देख रहे हैं A vector plus B vector यह आपके पास हो गया देखो 2i cap plus i cap 3i cap हो गया 3j cap मैंसे 2j cap घट गई तो प्लस j cap आगया minus k cap plus k cap आप करोगे तो यह basically cancel हो जाएंगे तो इतना ही आपके पास आगया है तो अब आप देख रहे हैं कि यहां से परणामी तो आगया आपके पास सदिस अब बोला गया है परणामी के समांतर ध्यान रखें समांतर का मतलब यह होता है कि परणामी की दिसा में क्योंकि समांतर जो सदिस होती है इसका मतलब होता है उसी दिसा में है तो यहां से परणामी जो होगा उसके समांतर अगर आपसे बोला जाए मतलब वही सदिस आपके पास हो गया अब आपको ऐसो सदिस ग्याद करना है जिसका परिमार पांच इकाई है तो पांच इकाई तो हम बाद में करेंगे पहले हम इकाई सदिस ग्यात कर लेते हैं तो इसलिए अब हम बोलते हैं कि परणामी के समानतर इकाई सदिस सबसे पहले हम इकाई सदिस बना रहे हैं अब देखो परणामी के समानतर मतलब परणामी सदिस यह हम आपको पहली बता चुके हैं बस हमें एकाई सदिस बनाना है तो तीन आई प्लस जे का एकाई सदिस देखी आपके पास हो जाएगा तीन आई केप प्लस जे केप बटे तीन आई प्लस जे का परिमाड क्योंकि एकाई सदिस के लिए आपने देखा था, आप उसी सदिस को उसके परमाड से भाग देते थे, तो देखो यह आपके पास आ जाएगा, 3 i-cap, प्लस j-cap, बटे, अंडरूट में, देखो, i-cap का गडांग 3 है, तो यह 3 कवर्ग 9, प्लस j-cap का गडांग 1 है, तो एक कवर एक आ गया तो यह आ गया तीन आई कैप प्लस जे कैप बटे अंडरूट दस तो इस तरीके से आपके पास परणामी के समंतर इकाई सदिस आ गया इकाई सदिस मतलब जिसका परमाड एक हो अब आपसे बोला गया नहीं परमाड तो पांच इकाई होना चाहिए तो इसलिए देखो इसका परमाड है एक क्योंकि एकाई सदिस है तो पांच एकाई वाला परमाड सदिस के लिए पांच का गुड़ा हमें इससे कर देते हैं तो यह आ जाएगा पांच गुणा तीन आई कैप प्लस जे कैप बटे अंडरूट दस या फिर देखिए आप इसको वैसे तो आप इसको सरल कर सकते हैं यह आ जाएगा अंडरूट पांच बटे दो तीन आई कैप प्लस जे कैप यह भी आपके पास सही उत्तर ही होगा तो आप इसमें से कोई सी भी फॉर्म लिख सकते हैं उत्तर में दोनों ही उत्तर आपके पास बिलकुल सही माने जाएंगे अब यह नहीं है यहापर कुछ चातर को संद्य हो सकता है कि आखे हमने दूसरे उत्तर कैसे लिख दिया तो देखिए मैं यहापर सौट में आपको रफ में करके दिखा दिता हूँ पाँच बटे अंडरूट दस है तो अंडरूट दो इंटू अंडरूट पांच लिखा हमने यह त तो देखो अंडरूट 5 से ये 5 अंडरूट 5 वर अगट गया इसलिए हमने यहाँ पर देखो अंडरूट 5 वटे 2 तीन आई केप प्लस जे केप करके लिख दिया है तो इस तरीके से हमने यहाँ पर लिखा है तो आप कोई सावी उत्तर अपने लिए दे सकते थे चलिए अब हम अगले प्रशन पर आ जाते हैं अर्थात प्रशन संख्या 7 पर तो देखिए प्रशन संख्या 7 में आपको दिया है कि यदि तो सबसे पहले तो आप यह देखिए आपके पास जो ए वेक्टर दिया हुआ है वो है आई कैप प्लस जे कैप प्लस के कैप बी वेक्टर दिया हुआ है दो आई कैप माइनस जे कैप प्लस तीन के कैप सी वेक्टर दिया हुआ है आई कैप माइनस दो जे कैप प्लस के कैप फिर आपको बोला गया है कि ये 3 सदिस तो आपको दिये हुए थे आपको 2A-3B-C तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ 2A-B प्लस 3C इसके समानतर करना है इसका मतलब यही आपको बेसिकलिए निकाल देना है क्योंकि किसी भी सदिस के समानतर मतलब वही सदिस एक तरीके से आपको लिख देना है तो यह देखो आपके पास हो जाएगा 2 A-Vector है I-CAP प्लस J-CAP प्लस K-CAP माइनस B-Vector है 2I-CAP माइनस J-CAP प्लस 3K-CAP और देखे प्लस C-Vector है I-CAP सरल करते हैं तो 2A-Vector माइनस B-Vector प्लस 3C-Vector यह हम निकाल ला है तो देखो I-CAP के गुड़ांग एक साथ लिखेंगे हैं तो देखो यह 2 आ गया यहाँ माइनस 2 और यहाँ प्लस 3 तो 2-2 प्लस 3 गिया प्लस J-CAP के गुड़ांग लिखेंगे तो देखो यह 2 आ गया प्लस 1-6 आ गया प्लस K-CAP के गुड़ांग लिखते हैं तो यह आ गया 2-3 प्लस 3 तो अब देखे यहाँ से माइनस 2 और यह प्लस 2 कैंसल हो गया माइनस 3 और प्लस 3 यहाँ कैंसल हो गया तो इस तरीके से आप देखे 2-1 वेक्टर माइनस B वेक्टर प्लस 3C वेक्टर यह आपके पास आ जाएगा 3 I-CAP माइनस 3 J-CAP प्लस 2 K-CAP तो यह आपके पास 2 A-Vector माइनस B-Vector प्लस 3C वेक्टर इसका माना आ गया अब इसके समांतर बोला गया है मतलब एक तरीके से यही आपके पास हो जाएगा अब बोला गया कि आपको इसके समांतर एक मात्रक सदिस चाहिए तो इसलिए अभीष्ट मात्रक सदिस अभीष्ट मात्रक सदिस देखिए 3i cap माइनस 3j cap प्लस 2k cap बटे इसका परिमार हो जाएगा मैं अभी इसके अंदर लिख देता हूँ इस चेने के अंदर 3i cap माइनस 3j cap प्लस 2k cap तो देखिए अब थोड़ा इसको सरल कर लेते हैं तो जो अंस में लिखा है उसको तो आप ऐसी लिख देजेगा 3i cap माइनस 3j cap प्लस 2k cap बटे अब देखो परिमार निकालना है तो अंदर रूट 3 का वर्ग देखिए 9 आ गया प्लस माइनस 3 का वर्ग ये भी 9 आएगा प्लस 2 का वर्ग आपके पास 4 आ गया तो इस तरीके से देखो ये आपके पास आ गया 3i cap माइनस 3 j cap प्लस 2 k cap बटे देखो ये आपके पास अंदर रूट में 22 आ जाएगा तो यही आपके पास अभीष्ट उत्तर हो जाएगा अब देखिए प्रशन संख्या 8 को हम पढ़ लेते हैं दर्सा ये कि बिंदू A 1,-2,-8 बिंदू B 5,0,-2 और बिंदू C 11,3,7 सर्रेक हैं और B द्वारा A, C को विभाजित करने वाला अनपात ग्यात कीजिए तो देखिए सबसे पहले तो आपको पहला वाला भाग सिद्ध करना है जिसमें आपको सिद्ध करना है कि तीनो बिंदू सर्रेक है तो देखिए ये आपके पास बिंदू दिये हुए हैं जैसे माल लिजेगा ये बिंदू A है 1,-2,-8 इसी तरीके से माल लिजेगा ये बिंदू कहीं भी B है 5,0,-2 और ये बिंदू C है 11,3,7 एक्च्वल में आपको नहीं पता कि ये कहां पार हैं लेकिन बस आपने इस तरीके से माल लिया आपने सर्रेक माना तो आपने सर्रेक की कंडिसन पहली आपको पता है कि किनी भी दो बिंदू के बीच की दूरी बाकी दो बिंदूओं के बीच की दूरी के योगफल के बरावर आ जाएगी तो सबसे पहले आप A,B वेक्टर निकाल लो या हम A और B के बीच की दूरी निकाल ले हैं तो A और B के बीच की दूरी देखिए आपके पास आजाएगी 5-1 एक का होल स्क्वाइर प्लस जीरो प्लस दो का होल स्क्वाइर प्लस माइनस दो प्लस आठ का होल स्क्वाइर तो देखिए जब आप इसको सरल करोगे तो यह आ जाएगा आपके पास पांच माइनस एक का होल स्क्वाइर अर्था 4 का HOLY SQUARE मत्तब 16 0 प्लस 2 का HOLY SQUARE रथा 2 का HOLY SQUARE रथा 4 और देखो 8 माइनस 2 रथा 6 का HOLY SQUARE तो यह 36 आ गया तो इस तरीके से आप देखो यह आपके पास UNDER ROOT 56 हो जाएगा अब आप आगे देखोगे तो आप BC निकाल लो तो BC आप देखें UNDER ROOT BC निकालेंगे तो यह आजाएगा 11 माइनस 5 का HOLY SQUARE प्लस 3 माइनस 0 का HOLY SQUARE प्लस 7 प्लस 2 का HOLY SQUARE आजाएगा क्योंकि यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा अब चात्रों को अगर यह संदे होता है क्या BC और CB सेम बात होगी तो 36 आ गया प्लस 3 का HOLY करोगे तो 9 आ जाएगा प्लस 7 प्लस 2 अर्थात 9 का HOLY करोगे तो 81 आ गया तो इस तरीके साब देखो यह आपके पास 126 आ जाएगा UNDER ROOT के अंदर तो आपने देखो BC वाली भुजा निकाल ली अब हम देखिए यहाँ पर AC वाली भुजा निकालते हैं तो AC वाली भुजा अगर आप निकालोगे तो देखिए अर्थात A और C के बीच की दूरी तो देखिए A और C के बीच की दूरी हो जाएगी 11 है माइनस 1 का HOLY प्लस 3 प्लस 2 का HOLY प्लस 7 प्लस 8 का HOLY तो यहाँ से आप यह देखो आपके पास यह उदाएगा 11 है माइनस 1 अर्था 10 का HOLY तो 100 3 प्लस 2 अर्था 5 का HOLY 25 प्लस 8 और 7 15 का HOLY 25 तो देखिए यह आपके पास आ गया अंडर रूट में 350 क्योंकि आप देखो 25 और 25 और 250 हो गया और 100 आपने उसमें जोड़ा तो आपके पास यह अंडर रूट में 350 आ गया है अब आप यह देख लो कि यदि हम थोड़ा इसको सरल करें तो देखो अंडर रूट 56 है तो इसको आप लिख सकते हैं 2 अंडर रूट 14 इस तरीके से आप देखो 56 होता है 4 बणा 14 तो 4 का वर्गमूल 2 हो गया 14 आपने ऐसी रहने दिया क्योंकि 14 का वर्गमूल आप नहीं कर सकते इसी तरीके से आपने सबको कर लिया तो अब आप देख रहे हैं कि चुके 2 अंडर रूट 14 यह वाली भुजा A तता C के बीच की दूरी बाकी 2 बिंदों के बीच की दूरी के योकफल के बराबर आ रही है इसलिए आप बोल सकते हैं A, B, C सर्रेखिय हो जाएंगे सर्रेखिय बिंदू बोल सकते हैं अर्थाद नहीं तो सर्रेखिय भी लिख सकते हैं तो ये आपके पास देखो पहला वाला भाग तो आसानी से सिद्ध हो गया कि आपको सिद्ध करना था कि तीनों बिंदू एक ही रेखा में है चलिए अब आप देखिए दूसरे वाले भाग में आपको बोला गया कि तीनों बिंदू एक सर्रे की ये तो आपने सिद्ध कर दिय B द्वारा A C को विवाजित करने वाला अनपात ग्यात आपको करना है तो अब देखो आपको बोला गया है कि B A C को किस अनपात में विवाजित करता है तो अभी हम क्या करते हैं कि एक रेखा बना लेते हैं अर्थाद देखो यहाँ पर आपको यह तो समझ में आजाएगा, जब भी आपको यह दिखाना हो कि किस अनपात में विवाजित करता है, या कोई अनपात दे दिया जाए तो कोई बिंदु पूछ लिया जाए, तो हमेशा ध्यान रखो विवाजन सूत्र आपके पास प्रयोग में आएगा, तो देखो, जैसे मान लिजेगा अपने पास यह है बिंदु A, यह है बिंदु C, अब B वाला इसको मान लिजेगा हमने यहाँ पर है कहीं, तो बिंदु A के नर्दे संग मैं बोल देता हूँ, मान लिजेगा यह आपको दिये हुए थे 1-2-8, बिंदु B के नर्दे संग भी आपको पता है, तो यह है 5,0,-2 और बिंदु C के नर्दे संग है, अगर आप चाहें तो इनको वेक्टर में लिखें नहीं, तो आप इनको अर्थाद X,Y,Z जैसे हमने लिखे हुए हैं, वैसे ही लिख सकते हैं, अब आपको बोला गया है कि B किसन पाथ में वाज़ करता है, तो माना B, A,C को लेम्डा अंपाथ एक में विभाज़त करता है, तो आपसे यही बूछा गया किसन पाथ में, तो लेम्डा अंपाथ एक में आपने मान लिया, पर लेम्डा का आपको मान नकालना होगा एक तरीके से, तो चलिए, जैसे देखिए, स्वरल लिखा में आपने कच्छा 11 में पढ़ाता है विभाजन सूथ, तो यहाँ पर बस 3B में हो गया है, सेम कॉंसेप्ट यहाँ पर लग रहा है, और यहाँ पर आपने थियोरी में भी पढ़ा ही है, तो देखिए, अब आप यदे लिखेंगे, तो देखो, अगर हम X जो निर्दिसांग के उसको बराबर करें, तो देखो, 5 बराबर, यहाँ जाएगा, एक का गुणा X निर्दिसांग X से करोगे, प्लस, लेम्डा का गुणा, इसके X निर्दिसांग 11 से करोगे, बटे, यह आपके पास लेम्डा प्लस बना जाएगा, अब देखो, आप चाहो तो Y निर्दिसांग को भी बराबर कर सकते थे, तो 0 बराबर, देखो, एक का गुणा आप माइनस 2 से करोगे, प्लस, लेम्डा का गुणा आप 3 से करोगे, तो 3 लेम्डा, बटे, लेम्डा प्लस बना जाएगा, अगर आप चाहते, तो आप Z निर्दिसांग को भी बराबर कर सकते से देखिए, माइनस 2 बराबर, एक का गुणा माइनस 8 से करेंगे, तो minus 8 plus lambda का गुणा 7 से करेंगे तो 7 lambda बटे lambda plus 1 अब आप ये ज्यान रखो कि अगर प्रश्ण सही है तो 3ों से हमारे पास lambda का मान बिलकुत सेम आएगा अगर प्रश्ण गलत हुआ तो हो सकता है lambda का मान कहीं से कुछ और आए कहीं से कुछ और आ जाए अर्थाद अलग-अलग मान आएगा तो चलिए देख भी लेते हैं कि प्रश्ण सही है गलत है इसका मतलब हम तीनों से इसको हल करके देखेंगे चलिए तो देखो यह आ जाएगा 5 lambda प्लस 1 अर्था lambda प्लस 1 जो हर में है उसको आपने पच्चंतर किया तो गुणा में आ गया बराबर 1 प्लस 11 लेम्डा तो देखो 5 लेम्डा प्लस 5 बराबर 1 प्लस 11 लेम्डा आ गया तो देखिए आपके पास 5 माइनस 1 बराबर 11 लेम्डा माइनस 5 लेम्डा आ गया अर्थाथ 6 lambda बरावर 4 आ गया तो देखो lambda बरावर 2 बटे 3 आ गया अब चलिए हम इसको भी हल कर देते हैं अर्थाथ y निर्दिसंग बरावर करने पर क्या आएगा अपतर उसको भी देख लेते हैं वहाँ पर तो देखिए आप यहाँ पर करोगे 0 बरावर माइनस 2 प्लस 3 lambda बटे lambda प्लस 1 अब lambda प्लस 1 को पच्छांदर करेंगे तो गुणा में आ जाएगा लेकिन 0 है दर तो गुणा करके यह 0 ही आएगा तो इस तरीके से यह आ गया 3 lambda बरावर 2 आ जाएगा और lambda बरावर यहाँ से आपके पास देखो यह 2 बटे 3 था यहाँ पर भी और यहाँ से देखो lambda का मंद 2 बटे 3 ही आएगा आपके पास यहाँ से भी बिल्कुँ सेम आ रहा है आप देखें प्रशन सही होगा तो हम आपको पहले बता चुके हैं कि यहाँ से भी lambda बरावर 2 बटे 3 ही आएगा लेकिन हमें तो चेक भी करना होगा एक तरीके से करी लेती हैं तो देखो माइनस 2 lambda प्लस 1 को आपने पच्छांतर कर दिया बरावर माइनस 8 प्लस 7 lambda आपके पास आ गया फिर आप यह देखओ माइनस 2 lambda, माइनस 2 बरावर माइनस 8 प्लस 7 λेम्डा अब देखिए माइनस 2 लेम्डा को हम पच्छांतर करते हैं 2 तरफ और माइनस 8 को 22 पच्छांतर करते हैं तो यह आगया 8 माइनस 2 बरावर 7 लेम्डा प्लस 2 लेम्डा तो 6 बरावर 9 लेम्डा आ गया तो lambda बरावर 6 बटे 9 आ गया अगर आप 3 से इसको थोड़ा cancel करें तो देखो ये 2 बार cancel हो गया और ये 3 बार cancel हो गया तो इस तरीके से आप ये देखो आपके पास lambda कमान 2 बटे 3 ही आ रहा है तो आपने देखा तीनों से बरावर आ रहा है तो आपने देखा lambda कमान 2 बटे 3 आ रहा है तो इसलिए अब आप बोल सकते हैं कि lambda कमान ये 2 बटे 3 है तो आप बोलोगे कि B, A, C को lambda अनपात 1 अर्थात 2 बटे 3 अनपात 1 मतलब 2 अनपात 3 में विभाजित करता है तो यहां से आपका यह प्रश्न भी हल हो गया है बस अब आप देखो एक बात पर यह गोर करो कि देखे आप से बोला गया कि यह पहले बोल दिया गया था कि आपको यह सिद्ध करना है कि यह सर्रेखी है अब ध्यान रखें कभी भी कोई बिंदू किसी भी भुजा को अगर विवाजित करता है तो ध्यान रखें वो तीनों बिंदू सर्रेख ही होंगे जैसे आपने देखा कि अगर हम पहले वाले भाग को स्टाइटिक महलना करके केवल यह निकाल देते कि वो 2-5-3 में वाजित करता है तो हम यहां से भी डायरेक्ट बिंदू सर्रेख ही होंगे क्योंकि देखो अगर किसी को विवाजित कर रहा है इसका मतलब अगर A और C को हम जोईन कर दें तो मतलब B यहां पर आ रहा है तभी तो विवाजित कर पा रहा है 2-5-3 में तो यहां से भी हम direct बोल सकते हैं कि सर्रेख ही होंगे अब एक बात और भी यह सोच हैं कि अगर मान लीजेगा lambda का मान यहां से कुछ और आ रहा है, यहां से कुछ और आ रहा है कहीं से कुछ और आ रहा है, मतलब तीनों से बरावर नहीं आ रहा है किस रेशियो में डिवाइड करता है या किस अनपात में भाइड करता है तो वो हमारा इस बात का भी प्रतीक होता है कि क्या वो तीनों बिंदू सर्रेकी होंगे अथवा नहीं होंगे तो देखें अब हम प्रशन संख्या 9 पर आ जाते हैं यहाँ पर आपको बोला गया है कि दो बिंदू ओं P 2A प्लस B वेक्टर और Q A वेक्टर माइनस 3B वेक्टर को मिलाने वाली रेखा को एक अनपात दो की अनपात में भाइड विवाजित करने वाले बिंदू R का इस्तिती सदिस ग्याद कीजिए और आगे आपको बोला गया है कि यह भी दर्सा यह कि बिंदू P रेखा खंड R Q का मध्य बिंदू होगा तो देखें सबसे पहले तो आप यह देख रहे हैं कि आपको बोला गया है बिंदू P और Q के इस्तिती से से आपको बोले दिये गए हैं तो देखें हम एक रफ डाइगरम बना लेते हैं फिर हम इस प्रशन को हल करेंगे तो हम काफी आसानी से इसको हल कर पाएंगे जैसे माल लीजेगा आपके पास यह है यह हो गया माल लीजेगा आपके पास बिंदू P 2A वेक्टर प्लस B वेक्टर और यह आपके पास हो गया देखो बिंदू Q A वेक्टर माइनस 3B वेक्टर अब आप यह देखो कि आपको बुला गए जो बिंदू R है वो एक अनपाद दो में भाय विवाजित करता है जबकि बिंदू P पहले दिया हुआ इसका मतलब ये हुआ कि Rp बटे Rq बराबर 1 बटे 2 होना चाहिए अर्थाथ Rp की दूरी कम होनी चाहिए Rq की दूरी ज़ादा होनी चाहिए क्योंकि देखिए हर में Rq लिखा है तो यहाँ 2 लिखा है इसका मतलब ये हुआ कि अगर वाय विवाजित कर रहा है तो बिंदू R P के बाईं तरफ होना चाहिए तो माना हमने बिंदू R यहाँ पर आपके पास हो गया अब आप यह देखो हमें बिंदू R के वेक्टर चाहिए थे इस तुछी सदेश मतलब तो हमने माल लिया R वेक्टर है अब बोला गया कि R P बटे R Q एक बटे दो है तो माल लिजेगा मैं इसको R P माल लेता हूँ और ठाथ एक माल लिया मैंने से वैसे एक नहीं है यह बस मैंने केवल एक की तरह लिख दिया है इसी तरीके से देखिए R Q आपके पास देखते हैं क्या हो जाएगा R Q यह हो जाएगा या फिर आप ऐसे समझ सकते हैं कि अगर आपने rp को k माना तो rq आपके पास 2k हो जाएगा इसलिए अब आपको यदि pq चाहिए होगा तो pq देखिए आपके पास हो जाएगा rq माइनस rp अर्थात 2k माइनस k अर्थात k हो जाएगा तो इस तरीके से आपके पास pq भी k आजाएगा तो अब देखो ये सवाल वैसे तो भाई विवाजन का सवाल था लेकिन अब आपने इसको एक तरीके से अंत्य विवाजन मा बदल दिया कैसे उसको समझते हैं आप बोल सकते हैं कि बिंदू p, r तथा q को k अनपात k k अनपात k मतलब एक अनपात एक रेशियो में विवाजन करता है और देखो ये एक अनपात एक बेसिकली हो गया तो एक का गुणा r वेक्टर से करोगे प्लस आप देखी इस एक का गुणा a वेक्टर माइनस 3 b वेक्टर से करोगे तो ये आपने यहाँ पर लिख दिया बटे आप कर दोगे 1 प्लस 1 तो इस तरीके से आप ये देखिए आपके पास हो जाएगा 2 a वेक्टर प्लस b वेक्टर बराबर आर वेक्टर प्लस a वेक्टर माइनस 3 b वेक्टर बटे 2 अब चुक्कि देखो यहाँ पर दो आपके पास हर में आ रहा है तो हम इसको पच्छानतर कर देते हैं तो यहाँ पर ये अंस में गुणा हो जाएगा तो आज जाएगा 2 गुणा 2 a वेक्टर प्लस b वेक्टर बराबर r वेक्टर प्लस a वेक्टर माइनस 3 b वेक्टर तो देखें यहाँ चार a वेक्टर प्लस 2 b वेक्टर बराबर r वेक्टर प्लस a वेक्टर माइनस 3 b वेक्टर अब आप देखी आपको तो बिंदो R के इस्तिति सदिस चाहिए थे अरथाद R वेक्टर आपको चाहिए था तो इस तरीके से देखी R वेक्टर आपके पास हो जाएगा 3A वेक्टर प्लस 5B वेक्टर तो यही आपके पास आंसर हो जाएगा यह तो देखो एक तरीका आपके पास राग यहाँ पर r vector रथाद बिंदो r के इस्तिती सदेश आपने निकाल लिए यहाँ मैं लिख भी देता हूँ बिंदो r के इस्तिती सदेश अब देखे अब हम इसको दूसरे method से भी हल कर सकते हैं देखे आप से बोला गया था बिंदो r भायविवाजित करता है तो हमने अंते विवाजन का प्रशनिक तरीके से बना लिया फिर हमने अंते विवाजन का formula लगाया अगर आप चाहें तो direct आप भायविवाजन का formula भी लगा सकते हैं तो देखिए यहां तो मैं लिख देता हूँ method 1 अब हम वाय विवाजन के लिए देखते हैं तो देखिए method 2 तो देखिए method 2 में अगर ये बिंदू P है ये बिंदू Q है मैं यहाँ पर Q के इससी सदेस लिख लेता हूँ ये दिये थे a vector minus 3b vector और बिंदू P के इससी सदेस आपको दिया हूए थे 2a vector plus b vector तो यहाँ से अब देखो जो बिंदू R था वो एक अनपाद 2 में वाज़त कर रहा था तो बिंदू R मान लिजेगा यहाँ पर कहीं आएगा इसससी सदेस हम R vector मान लेते हैं आपको R vector नकालना है यह भी आपको पता है तो आपको यह पता है कि R P बटे R Q एक अनपाद 2 है तभी तो वो अनपाद आपको दिया हुआ है वाई विवाजन का तो यह एक हो गया यह दो हो गया एक तरीके से अब आप यह देखो कि यहां से अगर आप वाई विवाजन का formula लगाए तो यहां से देखो R vector बराबर यहां पर आप देखो कि आपके पास एक का गुणा आप A vector माइनस 3B vector से करोगे तो देखो यह आ जाएगा पहले तो 2 का गुणा करोगे 2A प्लस B से तो 2 गुणा 2A vector प्लस B vector माइनस एक का गुणा करोगे A vector माइनस 3B vector से बटे आप देखिए आपके पास हो जाएगा 2 माइनस 1 तो इस तरीके से अब आप देखो इसको थोड़ा सरल करोगे तो यह देखिए R vector बराबर 2 का गुणा 2A vector से करेंगे माइनस और माइनस देखो प्लस हो जाएगा तो यह प्लस का 3B vector आ गया बटे 2 माइनस 1 है अर्थाथ यह 1 आ गया तो आप देखिए R vector आपके पास आ जाएगा 4A vector में से A vector घटाओगे तो 3A vector प्लस 2B vector में से 3B vector घटाओगे तो 5B vector बटे 1 है मतलब आप उसको ना भी लिखे तब भी कोई दिक्कत नहीं है तो इस तरीके से आपने R vector यहां से निकाल दिया method 2 से तो यही आपके पास बिंदू R का इस्तिती सदिस हो जाएगा तो आपने देख लिया कि हमने अगले भाले भाग में दिया हुआ तक कि दर्साई यह बिंदू P रेखा घंड R Q का मद्धि बिंदू है तो अब देखो आपके पास R के नर्जेस आगा आगई अर्थात R के इस्तिती सदिस आगए है Q के आपको पता है पी के पता है तो अब हम यहां पर तो अब वो देखिए क्या आएगा वो आएगा बिंदू R का इस्तिती सदिस तो जो के अपने पास था देखिए 3A वेक्टर प्लस 5 वेक्टर यही आपने अभी निकाला है प्लस अब बिंदू Q का इस्तिती सदिस लिख लेते हैं Q का इससी सदे से a vector minus 3b vector तो यहाँ पर आपने लिग दिया a vector minus 3b vector बटे अब देखिए यहाँ पर आप 2 कर देंगे क्योंकि आपने मध्य बिंदू निकाल ला है तो यहाँ से अब आप यह देखो 3a vector plus a vector यह हो गया 4a vector plus 5b vector मैं से 3b vector घटाओगे तो 2b vector आ गया बटे 2 आगया आपके पास तो आप देखो आप 2 minus टिले सकते हो आपके समय से तो आपके पास आजाएगा 2a vector plus b vector बटे 2 तो उसे देखो 2 यह cancel हो गया फिर आपके पास यह बच जाएगा यहाँ से 2a vector plus b vector और आप देखो 2a vector plus b vector आपको प्रस्ण में बोला भी गया है कि यह तो p के निर्दे सांख है और ताथ p का इस्तिचे सर्दस है तो यहाँ से आपके पास आ गया बिंदु p तो अब यहाँ से आप सिद्ध कर चुके हैं कि देखो यही आपको बोला गया था सिद्ध करने को p r q का मद्य बिंदु होगा और आपने मद्य बिंदु निकाला तो वो p आ गया तो इसलिए अब आप बोलेंगे कि p बिंदु r तथा q का मद्य बिंदु है अब देखिए हम अगले प्रश्ण पर आ जाते हैं अर्थात प्रश्ण संख्या 10 पर इस प्रश्ण में आपको बोला गया है कि एक समानतर चत्रवज की सनलगन बुजाएं दो i-cap माइनस 4j-cap प्लस 5 के cap और i-cap माइनस 2j-cap माइनस 3 के cap हैं इसके विकर्ण के समानतर एक सदिस ग्याद कीजिए तथा इसका छेतर फल भी ग्याद कीजिए तो सबसे पहले तो देखिए आप एक समानतर चत्र वज बना लें क्योंकि उससे आपको प्रश्ण समझना का काफी आसान हो जाएगा तो देखी ये इस तरीके से माल लेज़ेगा एक समांतर चतर हो जो गया हम इसके सीडसों के नाम देते हैं A B C D अब आप ये देखो कि सललगन भुजाएं दी हैं सललगन भुजाएं का मतलब होता है आसपास वाली दो भुजाएं कोई सी भी दो पांच के कैप अब A B की सललगन देखो A D B भी है और B C भी है तो आप किसी भी एक को ये माल लोगे तो माल लिज़ेगा आपने ये माल लिए बी वेक्टर अर्थाथ ये वाली भुजा आई कैप माइनस दो जे कैप माइनस तीन के कैप तो आपने देखो सलललगन भुजाए अब बात आती है कि इसके विकर्ण के समांतर एक मात्रक सदिस ग्याद कीजिए तो अब आपको इसके विकर्ण के समांतर एक मात्रक सदिस ग्याद करना है अब आप जानते हैं इसमें दो विकर्ण होते हैं तो ऐसा प्रशन में नहीं बोला गया है कि इसके किसी एक आपको ऐसा कुछ भी नहीं बोला गया है तो अगर आपने देखो a,b वेक्टर कुछ इस तरीके से माना b,c वेक्टर कुछ इस तरीके से माना और यहां से आप ये देखो आपने अगर a से c को जोड दिया तो देखो a से c को यदि आप जोड़ोगे तो आप ऐसे कुछ जोड़ोगे और अगर आपने A, C वेक्टर कुछ इस तरीके से माना एक तो देखो ये विकर्ण हो गया A, C अब बात आती है कि दूसरा विकर्ण क्या होगा आपके पास तो अगर आप ये देखो अब कि हम B से D को जोड़ देते हैं अब आपके पास दूसरा विकर्ण आ जाएगा तो आप B से D को जोड़ दीजेगा अब आप ये देखो कि अगर हमने इस तरीके से BD मान लिया अब ये देखो जो BC है अर्थाथ B वेक्टर है वही आपके पास AD होगा अर्थाथ ये भी आपके पास B वेक्टरी होगा I KeP माइनस 2J KeP माइनस 3K KeP तो अब ये देखो कि दो विकर्ण आगए आपके पास आपको बोला गए विकर्ण के समानतर मात्रक से दिज़ ग्याद करना है तो सबसे पहले तो हम AC वाले विकरण को निकाल लेते हैं अर्थात सदिस को निकाल लेते हैं तो देखो यह आएगा आपके पास A vector प्लस B vector यह हमने आपको पहले बताया था कि देखो यहां से start होकर यहां की तरफ जा रहा है फिर यहीं से इसका प्रारंबिक मिंदू start होगा और यह अंतिम मिंदू है B vector का और आपने A से C को जोड़ दिया तो AB प्लस BC वराबर AC आएगा AB A vector है और BC B vector है तो इस तरीके से देखिए AC वाला विकरण अर्थात AC जो सदिस होगा वो आपके पास आजाएगा 2 I cap माइनस 4 J cap प्लस 5 K cap प्लस B vector देखो I cap माइनस 2 J cap माइनस 3 K cap आपके पास तो आप यह देखो यहां से AC vector बराबर 2 I cap मैंसे 1 I cap आप जोड़ो तो यह आपके पास आगए 3 I cap माइनस 4 J cap और माइनस 2 J cap करोगे तो माइनस का 6 J cap आगया प्लस का 5 K cap और माइनस 3 K cap करोगे तो प्लस का 2 K cap आपके पास आजाएगा तो इस तरीके से AC vector आपके पास आगया देखे मातर सदेस हम बाद में नकाल लेंगे अभी हम दूसरा वाला विकड़ भी नकाल लेते हैं BD वाला तो देखे उसके लिए अब आप देखोगे ABD वाले तरवज में तो देखो AB प्लस BD बराबर AD आ जाएगा तो यहां से आप देख रहे हैं कि A vector प्लस BD vector बराबर AD vector अर्था B vector आ गया तो आप देखे बी डी vector आपके पास हो जाएगा B vector माइनस A vector तो देखे BD vector यहां से हो गया आपके पास B vector देखो यह वाला है और A vector आपके पास यह है तो B vector में से A vector घटाएगे तो आपके पास आजाएगा माइनस काई vector प्लस 2J vector माइनस 8K vector तो इस तरीके से आपने दूसरे वाले विकर्ड का सदिस भी निकाल लिया अब हम यहां पर मातरक सदिस निकालेंगे तो देखे A C vector के समानतर मातरक सदिस अब आप निकाल लाएँ तो देखे मातरक सदिस मतलब जिसका परिमाड एक हो तो देखो A C vector तो आपको पता ही है यह है 3 I cap माइनस 6 J cap प्लस 2 K cap बटे इसका परिमाड तो देखे 3 का वर्ग 9 माइनस 6 का वर्ग 36 प्लस 2 का वर्ग आपके पास 4 आ गया तो अब यह देखो जब आप इसको थोड़ा सरल करोगे तो यह आ जाएगा 3 I cap माइनस 6 J cap प्लस 2 K cap बटे देखो यह अंडरूट में उननचास आएगा अर्थात यह 7 हो गया इस तरीके से एसी जो सदिस है उसके समानतर आपने मातरक सदिस ग्याद कर लिया इसी प्रकार आप BD वेक्टर जो है उसके समानतर मातरक सदिस ग्याद करेंगे तो वही तरीका आप यहाँ पर अपनाएंगे मातरक सदिस ग्याद करने के लिए आप उस वेक्टर को उसके परमाड से विभाजित कर देते हैं तो देखे यह आजाएगा BD वेक्टर पहले लिख लो माइनस I cap प्लस 2 J cap माइनस 8 K cap बटे देखो इसका अगर आप परमाड लिखोगे तो देखो माइनस 1 का स्क्वाइर 1 प्लस 2 का स्क्वाइर 4 प्लस माइनस 8 का स्क्वाइर 64 तो यह आगया माइनस I cap प्लस 2 J cap माइनस 8 K cap बटे अंडर रूट में 69 इस तरीके से आपने देखो दोनोंवविकरण निकाले थी और दोनोंविकरणों के समानतर मातरक सदिस ग्यात कर लिया है चलिए अब यह तो आपने कर लिया है इसके बाद हम अगले वाले भाग पर आ जाते हैं इसना आपको बोला गया था कि आपको इसका छेतरफल भी गयात करना था इसका मतलब इस समानतर चत्रभुज का तो देखिए समानतर चत्रभुज का छेतरफल हमने पहले भी फॉर्मूले में पढ़ा है पिछली प्रशनावली में तो यहाँ पर लिख लेते हैं अब A वेक्टर और B वेक्टर होते क्या हैं तो यह बेसिकली सलनगन भुजाय होती हैं मतलब आसपास वाली भुजाय होनी चाहिए ध्यान दक हैं कुछ चातरिस में गलती कर देते हैं वो सीड्स के सिड्स लिख लेते हैं A और B को वो गलत है यह बुजायों के वेक्टर हैं यह तो अब देखो बेसिकली आपको पहले A वेक्टर क्रोस B वेक्टर निकालना पड़ेगा तो हम पहले उसको निकालते हैं तो देखो A वेक्टर क्रोस B वेक्टर अर्थाथ सबसे पहले तो हम A vector लिख लेते हैं तो 2 I cap minus 4 J cap plus 5 K cap हो गया cross B vector लिख लेते हैं तो यह आ गया I cap minus 2 J cap minus 3 K cap तो आपने देखो B vector भी लिख लिया अब हम A cross B करते हैं तो देखो इसके लिए I, J, K लिख दिया अब सबसे पहले चुगी A लिखा है तो इसके लिख लो वैसे तो आप B भी लिख सकते थे कोई दिक्कत नहीं है उसमें अब देखो B वाले लिख लेते हैं 1, minus 2, minus 3 तो देखिए I vector के गुडांग देखते हैं यह जाएगा minus 4 गुडा minus 3 अर्थाथ 12 है minus 2, minus 2, minus 10 आएगा लेकिन यह minus पहले से होता है तो यह plus 10 हो गया minus J के अब देखिए 2 का गुडा minus 3 से करोगे तो minus 6 minus 1 का गुडा 5 से करोगे तो यह 5 आगया plus K vector 2 का गुडा minus 2 से करोगे तो minus 4 minus 1 का गुडा अब आप minus 4 से करोगे तो यह minus 4 आएगा तो यहां से अब आप यह देखो कि यह आगया 22 i cap अब देखो यह माइनस 6 और माइनस 5 माइनस 11 हो गया और माइनस पहले से तो प्लस का 11 है j cap आगया और देखो यह तो cancel हो जाएगा तो यह basically 0 k cap आएगा या फिर आप ना भी लिखें तो इस तरीके से देखो यह 11 है common ले लो आ i cap प्लस j cap आपके पास आगया तो आपने देखा कि a cross b जो आपके पास आया है वो है 11 दो i cap प्लस j cap आप चुकि खेतरफल निकालने के लिए तो इसका परमाड चाहिए होगा तो आपने यहां पर देखो यह वाला चन्र बना दिया तो देखो 11 है तो एक अचर रासी है तो निकालने में इसका तो कोई यूज है ही नी तो आप इसको तो भार रख देए अब देखें अंडरूट में 2 i cap प्लस j cap का परमाड लेखो तो यहां पर लेखोगे 2 का वर्ग प्लस j का वड़ांग देखो एक है तो एक का वर्ग आपने लिख दिया तो इस तरीके से देखी आपके पास 11 है अंडरूट 5 आ जाएगा अब बात आती है कि देखो छितरफल यह दिया आपने लिखा है तो इसका कुछ मात्रक होना चाहिए तो आप वर्ग मात्रक या वर् देख सकते हैं तो इस तरीके से आपने यहाँ पर समानतर चातरवज का छितरफल भी निकाल दिया है अब देखिए ग्यारे में प्रशन पर हम आते हैं आपको बोला गया कि दरसा यह कि OX, OY एवं OZ अच्छों के साथ बराबर जुके हुए सदिसकी दुख कौसाइन कौज जurrection थायें, एक बटे अंडरूर्ट तीन, एक बटे अंडरूर्ट तीन, होगे, तो सबसे पहरे तो देखिए हम कॉंसेब्ट समाज लिते हैं कि देखिए यहाँ पर सबसे पहरे तो हम X, Y, X और Z, बना लेते हैं तो ये देखिए X, अच्छ हो गया, ये इस तरीके से Y, X, और इस तरीके से देखी, यह अपने पास z हो गया. इसका मतलब, इसको हम o x बोलेंगे, जो x अच्छ है, y x को o y बोल सकते हैं, और z x को o z बोल सकते हैं. अब यह देखिए, कि अगर आपके पास कोई भी एक vector बना हुआ है, वेक्टर देखिए, कोई भी 3D space में बना हुआ होगा, तो माल लिजेगा, आपके पास यह एक vector बना हुआ है. तो अब आप यह देखो, कि यह vector o x अच्छ है, यह हम बोल सकते हैं, x अच्छ से कुछ ना कुछ कौण बना रहा होगा, तो माल लिजेगा, वो कौण alpha बना रहा है, यह माल लिजेगा, o p vector था अपने पास, यह vector देखिए, y x अर्थाद, o y x से भी कुछ ना कुछ कौण बना रहा होगा, तो माल लिजेगा, वो कौण beta बनाता है, और इसी प्रकार, यह vector, z अच्छ से भी कुछ ना कुछ कौण बना रहा होगा, तो यह आप देखोगे, तो यह कौण, आपके पास माल लिजेगा, गामा है, अर्थाद, o z से बना रहा है का कौण, o p का गामा है, तो जब आपको कौण पता है, उन अच्छों से जिखे हुए, तो यहाँ पर आप direction cosine बोल सकते हैं, इसलिए direction cosine, direction cosine जिसको हम हिंदी में dhik cosine या dhik kojya बोलते हैं, तो आपके दhik kojya, dhik cosine एक ही बात है, क्योंकि cosine को हम हिंदी में kojya बोलते हैं, तो देखों, वो आपके पास होती है, cos alpha, cos beta और cos gamma, अर्थात, आपको यह समझ में आया कि, यदे हमें कौण पता हैं, तो हम direction cosine निकाल सकते हैं, जो होते हैं, cos alpha, cos beta तथा cos gamma, अब इसके बाद देखें, आपको एक और formula ध्यान रखना है, ध्यान रखें कि हमेशा cos square alpha प्लस cos square beta प्लस cos square gamma, यह हमेशा एक होता है, यह इसको आप हमेशा contest रखें, काफी मैत्रपूर्ण formula आई हैं आपके पास, तो यह basically आपके पास अभी तेख हमने concept बता दिया, अब हम इस प्रश्ण पर आते हैं, तो इस प्रश्ण में बोला गया है कि वो vector तो o x o y जा था o z के साथ बराबर जुका हुआ है, बराबर जुका हुआ है, इसका मतलब यह हुआ कि तीनों कॉण बराबर हो गए, अर्थाद alpha, beta और gamma तीनों बराबर हो गए, तो इसलिए अब देखो, cos square alpha, प्लस, जो यह beta है, मैं इसको भी alpha ही बोल दो, क्योंकि सब हैं तो बराबर ही, और यह जो gamma है, इसको भी मैं alpha बोल देता हूँ, तो यह भी आपके पास ही हो गया, तो मैं यहाँ पर लग देता हूँ, प्रश्ण आनुसार, प्रश्ण में बोला गया है, कि alpha, beta, gamma बेसिकली बराबर है, तो यहाँ से, अब आप यह देखो, यह आ जाएगा, 3 cos square alpha बराबर 1 आ गया, तो देखे, 3 cos square alpha बराबर 1 आया, तो आपके पास, cos square alpha बराबर 1 बटे 3 आ जाएगा, तो इस तरीके से, cos alpha बराबर, plus minus 1 बटे अंडरूट 3 आ जाएगा, अब देखे, plus में भी आएगा, और minus में भी आ जाएगा, अब लेकिन जो आपको प्रश्ण में हल करना है, वो क्यों धनात्मक दिये हुए हैं, इस बात का आप ध्यान लखें, तो इसलिए, मैं यहाँ से बोल सकता हूँ, कि cos alpha बराबर, एक बटे अंडरूट 3 यह भी, एक ना एक हल तो इसका हो गई होगा, तो अब देखे, cos alpha आ गया, इसलिए, अब आपको यदि दिक कोज्जाएं लिखनी होंगी, तो हमने देखा था, cos alpha, cos beta, cos gamma था, लेकिन वो alpha, beta, gamma सब सेम थे, तो वो basically cos alpha, cos alpha, cos alpha हो जाएगा, अर्थाथ, एक बटे अंडरूट 3, कॉमा एक बटे अंडरूट 3, कॉमा एक बटे अंडरूट 3, यह आपके पास हो जाएगा, तो यही आपको इस प्रशन में सिद्ध भी करना था, चलिए, अब अगले प्रशन पर आ जाते हैं, प्रशन संख्या बारे पर, मान लीजिए, a vector बराबर i cap प्लस 4 j cap प्लस 2 k cap है, और b vector बराबर 3 i cap माइनस 2 j cap प्लस 7 k cap है, तथा c vector बराबर 2 i cap माइनस j cap प्लस 4 k cap है, तो एक ऐसा सजिस d vector ग्याद कीजिए, जो a vector और b vector दोनों पर लंब है, तथा c vector तथा d vector का अधिस गोड़नफल 15 हैं, dot product अर्था अधिस गोड़नफल आपको दिया हुआ है 15 हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले तो आप ये देखो, कि आपके पास 3 vector दिये हुए हैं, a, b तशा c vector, आपको d vector ग्याद करना है, तो देखिए, माना d vector बराबर, आपने माल लिया d1 i cap प्लस d2 j cap प्लस d3 k cap, कोई भी vector होगा, तो उसमें 3 इंगटक हो सकते हैं, i, j और k के, तो मतलब आपने कुछ इस तरीके से माल लिया, अर्थात आपको ये समझ में आएगा, कि कैसे भी आपको d1, d2, d3 की value पता लग जाए, तो आपके पास d vector बहुत आसानी से आ जाएगा, अब आप ये देखो, कि आपको बोला गया कि जो ये d vector है, वो a vector और b vector दोनों पर लंब है, मतलब a vector की भी लंबवत है, तो इसलिए, अब आप देखिए, d vector का a vector से, अधिस गुण अन्फल, यहां हम बहु सकते हैं, dot product करें, तो वो 0 आएगा, क्योंकि, देखो, आपको पता है कि यदि दो vector, अगर हमने a vector और b vector दिया है, उनका dot product करते हैं, तो यह आता है, vector a का पर्माण, vector b का पर्माण, cos theta, अगर यह लंबवत होंगे, तो यह theta 90 हो जाएगा, तो cos 90 तो 0 हो जाएगा, तो a और d लंबवत हैं, तो इसी तरीके से d dot a 0 हो गया, तो अब देखो, यहाँ पर हम करते हैं, d vector की जगे d1 i cap, plus d2 j cap, plus d3 k cap, dot product, a vector की जगे देखो, हम यह लिख देते हैं, अर्थाद i1 plus, sorry, i cap plus 4 j cap, plus 2 k cap, बराबर 0 होना चाहिए, तो अब देखो, इसको हम सरल करते हैं, अर्थाद dot product करते हैं, तो यह आगए d1, plus 4 d2, plus 2 d3, बराबर 0, यह आपके पास, दूसर समी करण हो गया, अब इसी तरीके से, आपको तो बोला गया, कि d vector तो b vector पर भी लंब बत है, तो यहाँ से आप d vector, और b vector का dot product, अर्थाद, अधिस गुडणफल भी 0 कर देंगे, तो चलिए, अब हम दुबारा लिखते हैं, d vector देखा हुआ है, d1 i cap, plus d2 j cap, plus d3 k cap, dot product b vector है, देखो आपके पास, 3 i cap, minus 2 j cap, plus 7 k cap, बराबर 0, तो यहाँ से, अब आप यह देखो, कि d1 का गुणा आप 3 से करोगे, तभी आएगा, dot product में हमने सीखा है, कि i cap का i cap से करोगे, तभी बनाएगा, बागी सब 0 हो जाएंगे, तो यह आगए, 3 d1, minus 2 d2, plus 7 d3, बराबर 0, तो इसको आप सम्मी कर संक्या, 3 मान लिजेगा, अब आप यह देखो, कि आपके पास 2 सम्मी करन तो आ गए, यहाँ पर, अब हम एक बात और गौर कर रहे हैं, कि c dot d आपको 15 दिया हुआ है, तो यहाँ से देखे, c vector dot d vector, आपको 15 दिया हुआ है, तो अब आप c vector को लिख दीजेगा, c vector है, आपके पास 2 i cap माइनस 4, sorry, 2 i cap माइनस j cap प्लस 4 k cap, तो यह लिख देखे, 2 i cap माइनस j cap प्लस 4 k cap dot, d vector देखे, वो आपने माना था, d1 i cap प्लस d2 j cap, प्लस d3 k cap, बराबर 15 हैं, तो अब आप यह देखो, कि यहाँ से, 2 i cap का गुणा, d1 i cap से करोगे, तो 2 d1, माइनस j cap का गुणा, प्लस d2 j cap से करोगे, तो माइनस d2, प्लस, इसी तरीके से, यह 4 का गुणा d3 से हो जाएगा, तो 4 d3, बराबर यह 15 हैं आपके पास आगया, इसको आप समीकर संक्या, चार मान लिजेगा, अब आपको यह तो पता था, कि कैसे भी d1, d2, d3 की value, आपको पता लग जाए, तो आप d vector आसानी से ग्याद कर सकते हैं, अब d1, d2, d3, अर्था 3 value आपको पता करनी हैं, और देखिए आपके पास 3 ही समीकरन है, यह देखिए रहके एक समीकरन है 3 हो, d1, d2, d3 में, इसका मतलब आप इनको हल करके, d1, d2, d3 की value प्राप्त कर सकते हैं, तो चलिए, यहाँ पर हम इनकी value निकाल लेते हैं, तो सबसे पहले तो, यहाँ पर देखिए, हम समीकरन 2, वह समीकरन 3 से, देखो, बेसिकरन 3 समीकरनों को हल करना है, अब वो आपके उपर निर्पर करता है, कि आप कैसे इनको हल करते हैं, तो देखिए, मैं यहाँ पर समीकरन 4 में, माइनस d2 है, और समीकरन 3 में, माइनस 2 d2 है, तो समीकरन 4 में, 2 का गुणा कर देता हूँ, समीकरंट 4 में हमने 2 का गुणा किया है तो मतलब यह 4D1 माइनस 2D2 प्लस 8D3 माइनस समीकरंट 3 देखो यह है आपके पास 3D1 माइनस 2D2 प्लस 7D3 बराबर देखो 2 का गुणा किया होगा तो यहां भी तो 30 हो गया होगा यहां 0 ही रहेगा घटाने पर भी तो इस तरीके से अब आप यह देखो कि माइनस 2D2 है और यह माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो बिसिकली यह कट गई चैंसल हो गई तो आपके पास बचा D1 प्लस D3 बराबर 30 तो इसको आप समीकरंट 3 से D1 और D3 में समीकरंट प्राप्त कर लिया अब हम यहां पर समीकरंट 2 और समीकरंट 4 से कर लेते हैं या आप चाहें तो समीकरंट 2 या समीकरंट 3 से कर लो किसी भी एक 2 से कर लो कोई से भी यह पूरा आपके उपनिपर करता है तो मान लिजेगा हम समीकरण 2 और समीकरण 3 से करते हैं तो समीकरण 3 में देखो यहां माइनस 2D2 है यहां प्लस का 4D2 है तो समीकरण 3 में हम दुका गुणा कर देते हैं तो 2 गुणा समीकरण 3 और उसमें हम समीकरण 2 को जोड देते हैं अभी तो आपके पास d2 वाला टर्म हट जाएगा, चलिए, ये करते हैं, तो आप देखिए, इसमें आपने दुका कुणा किया है, तो 6d1-4d2-14d3 आ जाएगा, तो देखिए, 6d1-4d2-14d3 प्लस, समीकरण 2 लिख लेते हैं, समीकरण 2 है d1-4d2-2d3, तो यह आगए d1-4d2- प्लस, 2d3-बराबर, आप देखिए, ये आपके पास, दोना तरफ 0 है, चाहें, 2 का बोणा करो, चाहें, किसी का भी, जोडने पर, तो सब 0 ही आएगा, तो अब आप ये देखो, माइनस चारण d2 और ये प्लस का चारण d2, ये तो कैंसल होगे आपके पास, तो अब आपके अब यहां से आप देखो, 5 और 6 में आपको d1, d3 आसानी से मिल जाएगा, तो यहां से अब हम समीकरण 5 में 7 का गुणा कर देते हैं, माइनस समीकरण 6 कर देते हैं, तो देखो, ये आया गया 7 d1 प्लस 7 d3, माइनस समीकरण 6 में बाएं प्लस 16 d3, बराबर, देखो, इतर 7 का पोणा करोगे, तो 210 आगया, माइनस, इधर ऐसे रहने देना, मतलब 0 घटाना है आपको, तो अब आप ये देखो, आपके पास 7 d1 में से, 7 d1 ये कैंसल हो गया, तो 7 d3 में से 16 d3 आपको घटाना है, तो ये आगया, माइनस का 9 d3, बराबर 210, देखे, d3 बराबर आपके पास हो जाएगा 210 बटे 9, और ये माइनस का चन्ना आपने लगा दिया, तो देखो, आप देख रहे हैं, कि ये आपके पास 3 से कैंसल हो जाएगा, तो d3 आपके पास आगया, माइनस का 70 बटे 3, तो d3 आगया, आपके पास माइनस का 70 बटे 3, अब अगर आपके पास d3 आगया, तो आप समीकरण 5 ले लो या समीकरण 6, कोई भी एक समीकरण ले लो, D1 निकाल सकते हो. तो देखिए हम समीकरण 1 को ले लेते हैं, सहरी, समीकरण 5 को ले लेते हैं. समीकरण 5 में आपको दिया था D1 Plus D3. तो D3 के देगा माइनस 70 बटे 3 और ये बरावर 30 दिया था तो D1 देखिए आ जाएगा 30 प्लस 70 बटे 3 अर्थाद 160 बटे 3 तो इस तरीके से आपने D1 निकाल दिया आप देखो D1 और D3 आपके पास आगे आप D2 निकालना है तो D2 के लिए तो 3 समीकरण थे आपके पास D1, D2, D3 में D1 और D3 पता है तो कोई सा भी एक समीकरण लेकर आप D2 प्राप्त कर सकते हैं जैसे मालली जीगा हम समीकरण 3 ले लेते हैं तो समीकरण 3 से समीकरण 3 में आप देखो आपके पास बोला गया था यहाँ पर 3D1 माइनस 2D2 प्लस 7D3 3D1 माइनस 2D2 प्लस 7D3 बराबर 0 यह था अब यहाँ पर हम मान लगा देते हैं तो देखो D1 की जगे 160 बटे 3 लगाएंगे और 3 यहाँ पर है तो वैसे तो यह कट जाएगा लेकिन अभी मैंने देखो पूरा लिख दिया माइनस 2D2 प्लस 7D3 करना है अर्था 7D3 की जगे माइनस 17 बटे 3 कर दिया बराबर 0 तो देखो अगर आप चाहो तो 3 को कैंसल कर दो अगर ना चाहो तो कैंसल ना ही करें तो ज़्यादा बहतर रहेगा क्योंकि लासा पास अब काम 3 ले लेते हैं जल्दी से तो यह आगया 480 माइनस 6D2 माइनस 490 बटे 3 बराबर 0 यह आपके पास आगया तो इस तरीके से अब आप यह देखो आपके पास आगया 480 में से 490 घटाएंगे तो माइनस का 10 माइनस 6D2 बराबर 0 क्योंकि देखो 3 को पच्छांतर करोगे तो दरगोणा हो गया 3 का 0 में 0 ही आएगा तो आपके पास देखो आजाएगा 6D2 बराबर माइनस 10 अर्था देखा हमने D1, D2, D3, 3 तीनों निकाल लिए अब देखे D वेक्टर आपको निकालना था ये तो आपने इसके बराबर माना था तो अब आप लिख सकते हैं समीह करण 1 से आपको D वेक्टर निकालना था तो इसलिए देखे D वेक्टर बराबर D1, I cap था तो D1 की जगे 160 बटे 3, I cap प्लस D2, J cap था तो D2 की जगे माइनस 5 बटे 3, J cap प्लस D3, K cap था D3 की जगे आप लिख देंगे यहाँ पर माइनस 70 बटे 3, K cap तो देखो ये आपके पास आजाएगा D वेक्टर बराबर एक बटे 3, आप उभेनिश ले सकते हैं तो ये आगए 160 I cap माइनस 5 J cap माइनस 70 K cap तो इस तरीके से आपका यहाँ पर D वेक्टर आसानी से आजाएगा अब देखिए ये तो रहा आपके पास मैथड एक अब हम समय लेते हैं कि मैथड 2 कौन सा हो सकता यहाँ पर इस प्रशन को हल करने का तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ मैथड 1 अब देखो मैथड 2 में हम देख रहे हैं कि आपको D वेक्टर ग्याद करना है जो A वेक्टर था था B वेक्टर दोनों पर लंबवत है तो देखे जब हम सदिस गुड़नफल पढ़ रहे थे तो हमने बताया था कि यदि आपको D वेक्टर दिये हुए हैं कोई से भी और उनके लंबवत दोनों के लंबवत कोई एक वेक्टर लिखना हो तो उनके वो सदिस गुड़नफल से मिलता है जैसे हमने देखा आपको ऐसे बताया था यह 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 वेक्टर है यह मानलीजी का B वेक्टर है आपको A वेक्टर और B वेक्टर दोनों के लंबवत चाहिए तो वो उनका क्रॉस प्रोड़क्ट अर्था सदिस गुड़नफल करके मिलता है तो A क्रोस B जो आएगा वो दोनों के लंबवत होगा तो यह आपको हमने बताया था तो इस तरीके से अब देखो A क्रोस B कर दें या हम A क्रोस B के आगे कोई अचर चन का गुणा कर दें जैसे 5 का गुणा कर दें या 10 का गुणा कर दें लेकिन वो रहेगा तो लंबवत ही क्योंकि 10 और 5 ये सब तो अलग हड़ जाएंगे actual में तो A x B ही वेक्टर रहा दिसा तो वही रही उसकी तो इस तरीके से जो आप D वेक्टर होगा उसे आप लिख सकते हो lambda times A x B यहाँ तक इसको माल लिए D वेक्टर बरावर lambda times A vector x B vector इसका मतलब आपको पहले A x B करना होगा तो चलिए A x B कर लेते हैं तो देखो A vector आपके पास दिया हुआ है यहाँ पर यह है और B vector आपके पास यह है तो चलिए A x B कर लेते हैं सबसे पहले हम तो देखिए I, J, K अब A vector के यहाँ पर हम गुडांग लेख लेते हैं I, J, K के तो यह आपके पास आ गया 1, 4, 2 फिर हम B vector के गुडांग लेख लेते हैं यह आ जाएंगे 3, minus 2, 7 तो अगर आप I vector के गुडांग निकालो जब आप cross-prosal कर रहे हैं लब सदिस गुडांग फिल कर रहे हैं तो देखो 4, 7, 28 minus, minus 2, 2, minus 4 होगा लेकिन यह minus पहले से तो यह plus का 4 होगया plus, sorry यह minus आएगा यहाँ पर तो यह minus J कैप आ गया अब देखो 1, 7, 7 आ गया minus 3, 2, 6 आ गया plus K कैप, अब देखो 1, 2, minus 2 आ गया minus 3, 4, 12 आ गया आपके पास तो इस तरीके से देखो आपके पास यह आ गया है तो जब आप इसको थोड़ा सरल करोगे तो देखो 28, 4, 32 आ गया अर्थाथ 32, आ गया minus J कैप और यह आ गया minus 14 केक है तो इस तरीके से देखो D वेक्टर आपके पास आ गया lambda 32, I कैप minus J कैप minus 14 केक है या फिर आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं D वेक्टर बरावर 32, I कैप minus lambda J कैप minus 14 केक है आपने लेम्डा का सभी में गुणा कर दिया है क्योंकि लेम्डा तो भाहर था अब आप देखो कि आपको एक संबंद और दिया है कि C और D का dot product अर्थात अधिस गुणनफल 15 है तो यहां से अब देखे हम C dot D करेंगे तो C dot D वेक्टर यह आपको दिया हुआ है 15 तो C वेक्टर आपको देखो प्रेशन में बोला गया था देखे लेते हैं आपके पास क्या दिया हुआ है C वेक्टर है आपके पास 2 I cap minus J cap plus 4 K cap तो यहां पर आप लिखे देगे 2 I cap minus J cap plus 4 K cap dot D वेक्टर देखो यह आपके पास है 32 lambda I cap minus lambda J cap minus 14 lambda K cap बराबर 15 है यह आपके पास देखो आगया तो अब आप यह देखो कि यहां से dot product करना है और साथ अजिस गुणन फल करना है तो 2 का गुणा 32 lambda से करोगे तो 64 lambda minus 1 का गुणा minus lambda से करोगे तो plus का lambda और 4 का गुणा minus 14 lambda से करोगे तो यह आपके पास आजाएगा minus का 56 lambda बराबर 15 है आगया तो देखो यह आगया 65 lambda minus 56 lambda बराबर 15 तो यह देखिए घटाने पर आपके पास 9 lambda आजाएगा बराबर 15 आगया तो lambda बराबर देखो 15 बटे 9 जब आप थोड़ा सरल करोगे तो देखिए lambda का मान आपके पास आजाएगा 5 बटे 3 तो lambda का मान यदि आपके पास आगया तो अब तो देखिए d vector आपको निकालना बेसिकली प्रेशन में उत्तर के लिए तो d vector तो आपके पास ये था इसको यदि हम समीकर्ण संक्या 7 माल लें तो देखिए इसलिए समीकर्ण 7 से d vector देखिए आपके पास हो जाएगा lambda का गुणा देखो आप यदि यहाँ पर इसको साथ माल लोगे तो हर बार lambda लगाना पड़ेगा इसलिए सबसे बहतर ये रहेगा आप यहाँ पर इसको साथ माल लो तो lambda 5 बटे 3 आप स्टार्टिक में लिख दो तो यह आए गया देखो 5 बटे 3 32 32 i cap फिर देखिए आपके पास है यहाँ पर minus j cap minus 14 k cap तो यह आगया minus j cap minus 14 k cap देखिए d vector इस तरीके से आपके पास देखो एक बटे 3 हमने बाहर रखा 5 का गुणा कर देते हैं तो 160 i cap minus 5 j cap minus 5 का गुणा 14 से करते हैं तो 70 k cap आपके पास आ जाएगा तो आप देख रहे हैं चाहें method 1 से आप हल करें चाहें method 2 से आपके पास d vector का मान वही आ रहा है जो पहले method में आ रहा था तो यह पूरे आपके उपर निर्वर करता है कि आप कौन सा method use करना चाहते हैं तो इस तरीके से आपका यह प्रशन हल हो चुका है प्रशन संख्याद तेरे की ओर हम बढ़ते हैं सदिस i cap प्लस j cap प्लस k cap का 2 i cap प्लस 4 j cap माइनस 5 k cap और lambda i cap प्लस 2 j cap प्लस 3 k cap के योगफल की दिसा में मात्रक सदिस के साथ अधिस गुडणफल 1 k बराबर है तो lambda का मान ग्याद कीजिए तो सबसे पहले तो आप यह समझें कि अभी हो सकता है आपको थोड़ा भासा जब पढ़ रहे हैं प्रशन की तो हो सकता है थोड़ा lengthy प्रशन लगे लेकिन यह काफी आसान है समझते हैं क्या कि आपको धीरे धीरे करना एक ही किस्टेप समझते हैं तो सबसे पहले बोला गया है इस सदिस का तो इसको आप अलग हटा दो फिर बोला गया है कि यह दो सदिस दिये हुए है इनके योगफल की दिसाम है तो तुरंत आपको समझ में आ जाएगा कि पहले इनका इनको योगफल करना पड़ेगा तो माल लिजेगा यह है आपके पास A vektor आपने माल लिए यह माल लिजेगा आपने B vektor माल लिया और यह आपने देखो C vektor माल लिया तो आप तुरंत B vektor प्लस C vektor कर दो तो यह आ गया 2 i cap प्लस 4 j cap माइनस 5 k cap प्लस c vector हो गया lambda i cap प्लस 2 j cap प्लस 3 k cap तो आपने देखो योखफल की दिसामें बोलाता है इसलिए आपने योखफल कर दिया तो देखिए सबसे पहले तो इसको थोड़ा सरल करते हैं b plus c vector यह आ गया देखो i cap के गुणांग लिखते हैं तो 2 plus lambda i cap फर देखिए j cap के गुणांग लिखते हैं तो यह आ गया 4 j है और यह 2 j है तो यह 6 j cap आ गया अब देखिए यह माइनस 5 k cap है और यह प्लस का 3 k cap है तो यह माइनस का 2 k cap आ गया तो इस तरीके साब आपने योखफल तो लिख दिया योखफल या योखफल की दिसा में बात तो वही आएगी मात्रक सदिस के साथ इसका मतलब अब आपको इस दिसा में मात्रक सदिस निकालना पड़ेगा मात्रक सदिस का मतलब आप जानते ही है जिसका परिमार एक हो अब हम लिखते हैं B vector plus C vector की दिसा में या बोल सकते हैं इसके समानतर मात्रक सदिस तो देखिए मात्रक सदिस आपको पताईए कि परमाड एक होना चाहिए तो उसके लिए देखो आप करते थे पहले तो वो vector लिख दो जो आया है तो 2 plus lambda I cap plus 6 J cap minus 2 K cap बटे अब देखिए आप इसके परमाड से इसको भाग कर देंगे तो देखो इसका परमाड आ गया 2 plus lambda का whole square plus 6 का whole square करोगे तो 36 आ गया plus minus 2 का square करोगे तो 4 आ गया तो इस तरीके से अब आप देखो आपके पास आ गया 2 plus lambda I cap plus 6 J cap minus 2 K cap बटे अंडर रूट में देखो आप चाहो तो इसको पहले open कर दो पूरा 2 plus lambda के whole square को चाहो तो ना भी करो क्योंकि lambda पता ही नहीं है अभी आपको तो यहाँ पर आप इसको ऐसी लिखा रहें दोगे तो 2 plus lambda का whole square इन दोनों को जोड़ दो तो यह आपके पास plus 40 आ गया तो इस तरीके से मातरक सदिस आ गया इनके योगफल की दिसामे फिर बोला गया था कि अधिस गुड़नफल एक है अब अधिस गुड़नफल किसका करना है वो a vector का करना था तो इस तरीके से अब आप करेंगे कि a vector dot यह जो vector है अर्थात 2 plus lambda i cap plus 6 j cap minus 2 k cap बटे अंडरूट में 2 plus lambda का whole square plus 40 यह देखो अधिस गुड़नफल कर रहे हैं कैसे पता देखो dot product नहीं यहाँ पर लिखा है बराबर एक होना चाहिए अब a vector भी तो लिख लेते हैं यहाँ पर आपको लिखा हुआ है तो यह vector है i cap plus j cap plus k cap तो यहाँ देखेंगे i cap plus j cap plus k cap dot product अर्थात अधिस गुड़नफल 2 plus lambda i cap plus 6 j cap minus 2 k cap बटे अंडरूट में देखो यह आगया 2 plus lambda का whole square plus 40 और यह देखो बराबर एक आगया आपके पास तो अब देखो i cap का गुणा आप i cap से करोगे तो यह 2 plus lambda आगया अब आप एक बात का यह भी ध्यान रखो देखो यह जो हर में चलना आए यह एक अचर रासी है तो यह तो बेसिकली जैसा का तैसा ही रहेगी तो बार बार लिखने की दिरुवत नहीं है आप इसको पहली भार निकाल लो 1 upon under root में 2 plus lambda का whole square plus 40 यह देखो आपने पहली भार निकाल ली अब देखिए j cap का गुणा 6 j cap से करोगे तो plus का 6 आगया k cap का गुणा minus 2 k cap से करोगे तो minus का 2 आगया बराबर एक आगया आपके पास तो इस तरीके से देखो 2 plus lambda 6 में से 2 गटाओगे तो 4 आया और 2 यह है तो आपके पास 6 plus lambda ही रह गया उपर upon में देखिए under root में 2 plus lambda का whole square plus 40 आपके पास आगया बराबर एक आगया अब आप क्या करते हैं कि यह जो under root में दिया हुआ हर में आप इसको दूसी तरफ ले जाएंगे अर्थत पच्छामतर करोगे तो अब यह गुणा में आ जाएगा तो आगया 6 plus lambda बराबर एक का गुणा करना पड़ेगा बेसिकली तो आप ऐसे लिख सकते हो सीधे और यहाँ पर under root आ गया अब आपको lambda निकालना है तो सभाविक सी बात है under root का चिन हटाना पड़ेगा तभी तो आप गड़ना करताएंगे आसानी से तो आप दोनों तरफ वर्ग कर देते हैं तो यहाँ पर लिख देते हैं वर्ग करने पर वर्ग करेंगे अर्थाद 22 पक्ष में वर्ग करोगे तो देखो 6 प्लस lambda का whole square आपके पास करना पड़ेगा बराबर यहाँ आ जाएगा under root में 2 प्लस lambda का whole square प्लस 40 यह तो आपके पास था अब इसका आपने वर्ग कर दिया तो देखो यहाँ पर आप formula लगाओगे a प्लस b का whole square वाला तो 6 का square 36 प्लस 2ab अर्थाद 12 lambda प्लस lambda का square lambda square हो गया बराबर देखो यहाँ यह under root हट जाएगा क्योंकि square है और यहाँ under root है तो यह हट जाएगा basically तो आगया 2 प्लस lambda का whole square प्लस 40 तो देखिए अब यहाँ से आप यह देखो कि यह आगया lambda square प्लस 12 lambda प्लस 36 यह बिल्कुल वैसा ही लिखा है मैंने कुछ भी change नहीं गया बस 36 को बाद में लिख दिया lambda को पहले लिया इसमें कोई दिक्कत तो ही नहीं इसको open करते है तो आगया lambda square प्लस 4 lambda प्लस 4 प्लस 40 अब आप देख रहे हैं कि देखो lambda square दाएपक्च में भी है और बाएपक्च में भी है तो यह आपने देखो cancel कर दिया अब देखे यह है 12 lambda अब यह 4 lambda जो है आपने पच्छांतर किया क्योंकि आप lambda का मान निकालना चारे हैं तो lambda की पदों को एक तरफ लेके आएंगे तो यह minus 4 lambda आगया जो अचर पद है उनको एक तरफ लेके आओगे तो 36 को आप उधर पच्छांतर करोगे तो यह आगया 4 प्लस 40 minus 36 तो देखिए 12 में से 4 घटाए तो लेमडा बराबर 8 बटे 8 अर्था 1 आ जाएगा तो इस तरीके से आपने इस प्रशन संख्या 13 का उत्तर निकाल दिया जो कि लेमडा का मान 1 आ रहा है तो देखिए प्रशन संख्या 14 पर बढ़ते हैं यदि A vector, B vector, C vector समान परिमाडों वाले परस पर लंबवा सदिस हैं तो दर्सा यह कि सदिस A vector प्लस B vector प्लस C vector सदिसों A vector, B vector तथा C vector के साथ बराबर जुका हुआ है तो सबसे पहले तो आप यह देखो कि आपको यहाँ पर बोला गया है कि A vector, B vector तथा C vector समान परिमाड़ वाले हैं तो यहाँ से आपको समझ में आया कि A vector का परिमाड़ निकालो, B vector का परिमाड़ निकालो, और C vector का परिमाड़ निकालो इसका मतलब यह हुआ कि A vector लंबवथ है B vector के B vector लंबवथ है C vector के तथा A vector लंबवथ है C vector के तो देखें परसपर लंबवथ के लिए भी आपने लेख दिया फिर आपने देखाता है यदि दो vector लंबवथ होते हैं तो उनका अधिस को डनफल या dot product 0 होता है यहां से आपको समझ में आया कि A vector dot B vector यह 0 हो जाएगा आपके पास इसी तरीके से B vector dot C vector यह भी 0 हो जाएगा और A vector dot C vector यह भी आपके पास 0 हो जाएगा चलिए यह तो आपने लिख दिया अब आपको बोला गया है कि इस सदिस का A vector plus B vector plus C vector यह जो एक सदिस है इसका A vector की साथ कौण निकालो फिर B vector की साथ कौण निकालो और C vector की साथ कौण निकालो तो यह बराबर आ रहा है क्योंकि देखो आपको बोला गया है कि बराबर जुके हुए हैं बराबर जोके होने का मतलब है कि कॉर्ड बराबर बन रहा है। तो देखी हम सबसे पहले तो मान लेते हैं इनके कॉर्ड ठीटा 1, ठीटा 2, ठीटा 3 हैं। तो लिखते थे हैं यहाँ पर माना A vector प्लस B vector प्लस C vector सदेश A vector, B vector तथा C vector के साथ क्रमसह ठीटा 1, ठीटा 2, ठीटा 3 कॉर्ड बनाता है। यह देखो आपने मान लिया। अब आप यह देखो कि यहाँ से आप सबसे पहले ठीटा 1 निकालने का प्रयास करेंगे। तो ठीटा 1 है आपके पास देखो A प्लस B प्लस C का सदेश A के साथ क्रमसह ठीटा 1, B के साथ ठीटा 2 और C के साथ ठीटा 3। तो यहाँ पर हम इस सदेश का A वेक्टर के साथ कौण निकालेंगे। तो ध्यान रहें जब भी हमें कहीं कौण निकालना होता था तो हम अदिश गुड़नफल जिसको हम हिंदी में dot product भी बोल देते थे वो करते थे तो अब आप A vector plus B vector plus C vector इसका dot product करेंगे A vector के साथ तो देखो यह आएगा आपके पास A vector plus B vector plus C vector का परिमाण फिर देखिए vector A का परिमाण और cos theta 1 क्योंकि cos में कौण आता था, जितना कौण बनता है तो theta 1 कौण बनना था तो इस तरीके से आप देखिए, आपके पास यह हो जाएगा, देखो हल करने पर यह हो गया, a.a का whole square, तो यह a.a आ गया माल लो प्लस, देखो b.a आया प्लस, इसी तरीके से c.a आ गया बराबर, देखो इसके बारे में तो आप कुछ करी भी सकते हैं, तो इसको तो जैसा का तैसा ही आप लिख दो और यहाँ पर vector a का परमाड और cos theta 1 चलिए vector a का परमाड आप देख रहे है, vector a का परमाड, vector b का परमाड और vector c का परमाड बराबर हैं, तो हम माल लेते हैं, माल लेते हैं, यह k है, बराबर में भी k है, तो यहाँ पर हम k लिख देते हैं बार बार, तो यहाँ पर देखो, मैं a vector का परमाड लिखने के बजाए k लिख देता हूँ तो यह आ गया, अब आप यह कोई अंतर तो रहता ही नहीं, इस्थान परवर्तित करते हैं, तो यह 0, इसी तरीके से देखो, यह भी 0 हो गया, तो k square बरावर, vector a plus vector b plus vector c का परमाण, k cos theta 1, तो इस तरीके से देखो, यहाँ 1 k है और यहाँ k square है, तो 1 k cancel हो जाएगा, तो cos theta 1, देखी, आपके पास आजाएगा, k upon vector a plus vector b plus vector c का परमाण, इसको आप समी करसं के एक माल लीजेगा, अब बात करते हैं, कि b vector के साथ क्या कोण बना रहा था, तो अब हम a plus b plus c का b vector के साथ dot product करते हैं, तो देखो, a plus b plus c, इसका dot product करते हैं b vector के साथ में, तो यह आजाएगा, vector a का परमाण, plus vector b का परमाण, plus vector c का परमाण, sorry, a plus b plus c, पूर a का परमाण करना पड़ेगा, इसका, गुड़ा vector b का परमाण, cos, अब यहाँ पर आप theta 2 कर दे हुए, क्योंकि, cos theta 2 बना रहा है, तो इसलिए आपने cos theta 2 लिखा, अब देखिए, dot product करोगे, तो a dot dot b करोगे, plus b dot b हो जाएगा, plus c dot b आजाएगा आपके पास, बराबर, देखो यह तो k के बराबर आप लिख सकते हो, क्योंकि vector a का परमाण, vector b का परमाण, vector c का परमाण बराबर था, और k के बराबर आपने खुद माना था, तो आप उसकी जगे देखो k लिख दोगे, तो यहाँ पर देखो, अब लिख दोगे, a plus b plus c vector का परमाण, और cos theta 2, तो अब देखो, b और c लंबवत हैं परस पर, a और b v परस पर लंबवत हैं, तो यह सब तो 0 हो गए, तो आपके पास b dot b बचा अर्था, b vector के परमाण का whole square, तो b vector का परमाण k माना है, तो यह k square बराबर, a plus b plus c, जो vector है उसका परमाण, गोड़ा k cos theta 2, तो इस तरीके से, अब आप यह देखो, आपके पास cos theta 2, यह आ जागा देखो, k से यह kट जागा है, यहाँ पर, तो k upon vector a plus vector b plus vector c का परमाण, इसको आप समी कर संक्या 2 मान लिजेगा, तो देखो, अब आपने समी कर संक्या 1 और समी कर संक्या 2 तो निकाल लिए, अब यहाँ पर आपको बोला गया vector c के साथ भी कौर निकालना पड़ेगा आपको तो, तो यहाँ से, अब आप करोगे, a plus b plus c, जो यह vector है, इसका dot product vector c के साथ में, तो यह आ जाएगा, vector a plus vector b, plus vector c का परमाण, गोड़ा vector c का परमाण, cos theta theta 3, तो अब देखो, यहाँ पर a dot c आएगा, वो 0 हो जाएगा, b dot c भी 0 हो जाएगा, तो c dot c आएगा, वो हम सीधे अब एक बार में case square लिख सकते हैं, यह आ गया vector a, plus vector b, plus vector c का परमाण, देखो, vector c का परमाण, यहाँ पर आप लिखोगे, तो वो k आ गया, cos theta 3, तो देखो k से e, k square का k cancel हो जाएगा, तो 1 k बचएगा, तो आपके पास cos theta 3 आ जाएगा, k upon vector a का परमाण, प्लस, sorry, vector a, plus vector b, plus vector c का परमाण, तो इसको आप समीकर संग क्या 3 मान लिजिगा, अब देखिए, आपको बुला गया था, आपको सिद्ध करना है कि बराबर जुगे हुगे उ कौन बराबर है, लेकिन आपने देखा, अभी तक हमने समीकरण 1, 2, 3 में केवल कौन दा निकाल कर, cos theta 1, cos theta 2, cos theta 3 निकाले हैं, लेकिन आप देखिए, cos theta 1, देखिए, cos theta 2, और cos theta 3, तीनों ही बराबर आ रहे हैं, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं, कि चू कि, cos theta 1 बराबर cos theta theta 2 बराबर cos theta 3 आ रहे हैं, इसलिए आप बोल सकते हैं, कि theta 1 बराबर theta 2 बराबर theta 3, यह भी आपके पास बराबर ही आएंगे, और यही देखिए, आपको सिद्ध भी करना था कि बराबर जोके हुए, तो आप लिख सकते हैं, hence, proof प्रश्ण संख्या, पंद्रे पर हम आते हैं, सिद्ध कीजिए, कि a plus b vector, गोणा a plus b vector, यह dot product है, बराबर, vector a का परमाल का होले स्क्वाइर, प्लस vector b के परमाल का होले स्क्वाइर, यदी और केवल यदी, a vector तथा b vector लंबवत हैं, जबके आपको दिया हुआ है, कि a vector 0 vector के बराबर नहीं है, तथा b vector b 0 vector के बराबर नहीं है, तो सबसे पहले तो आप देख रहे हैं, कि आपको यह दिया हुआ है, एक सम्मंद इसको हम पहले लिख देते हैं, तो यह है vector a plus vector b का dot product, vector a plus vector b से बराबर, vector a का परमाल का होले स्क् तो देखिए, सबसे पहले तो हम dot product करते हैं, बाएंपक्च में, तो a vector का a vector से हम dot product करेंगे, तो यहाँ पर लिख देता हूँ, a vector dot a vector plus a vector का अब हम b vector से dot product करेंगे, तो यह आ गया, a vector dot b vector plus b vector का हम a vector से dot product करते हैं, तो b vector dot a vector plus b vector का b vector से dot product करते हैं, तो b vector dot b vector आपके पास आ गया, बराबर, देखो, वेक्टर A के परमाड का होले स्क्वाइर प्लस, यह आ गया, वेक्टर B के परमाड का होले स्क्वाइर, तो इस तरीके से, अब आप यह देखो, कि आपके पास, इसको तो आप लिख सकते हो, वेक्टर A के परमाड का होले स्क्वाइर, क आप इस्थान परवर्थित करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होती है हमें तो हम इसको a.b. दोबारा लिख सकते हैं इसको देखिए हमने a को पहले लिख दिया, b को बाद में लिख दिया तो कोई दिक्कत हमें है ही बरावर vector a के परमार का whole square plus vector b के परमार का whole square तो अब आप देख रहे हो कि देखो बाएं पक्च में आपके पास vector a के परमार का whole square और दाएं पक्च में भी है तो यह आपके पास cancel हो गया इसी तरीके से vector b के परमार का whole square और vector b के परमार का whole square यह भी cancel हो गया क्योंकि दाएं और बाएं पक्च दोनों में था तो अब आप देखिए इन दोनों का यदि जोड़ोगे तो यह आ गया दो गुड़ा vector A dot product vector B बराबर 0 तो यहां से आपको समझ में आया कि A dot B यहां मोज सकती A और B का अधिस गुड़नफल 0 आ गया अब आप देख रहे हैं कि A और B का अधिस गुड़नफल 0 है तो इसको देखो आपने एक formula पढ़ा था कि दो vector का dot product आपके पास होता है vector A का परमाड गुड़ा vector B का परमाड cos theta theta जहां A और B के बीच का कौणड होता है तो यहां से देखो आप लिख सकते हो vector A का परमाड गुड़ा vector B का परमाड cos theta बराबर 0 अब देखो यह देखो vector A का परमाड ये भी एक अचार रासी आएगी vector B का परमाड ये भी एक अचार रासी आएगी cos theta ये भी एक अचार रासी आएगी तो तीन अचार रासीों का गुड़नफल 0 के बराबर है दिया हुआ है इसका मतलब आपके पास 3 संभावनाएं हो सकती है कि vector A का पर्मार बराबर 0 या vector B का पर्मार बराबर 0 या cos theta बराबर 0 3 case हो सकते हैं, 3 संभावनाएं आपके पास फिर आप देखिए कि अगर vector A का पर्मार 0 हुआ तो आपके पास, आप ऐसे समझे ए किसी vector का परिमार 0 है अर्थाथ उस vector की लंबाई 0 है तो आप देख रहें vector की लंबाई तो कभी भी 0 नहीं होगी किवल एक केस में 0 हो सकती जब वो vector ही खुद 0 बन जाए इसका मतलब यह हुआ vector A का परिमार 0 मतलब vector A 0 के बराबर या देखे आपको तो प्रश्ण में बोला गया कि vector A और vector B 0 वेक्टर नहीं है इसका मतलब यहां से देखो यह जो लिखा है इसको आप neglect कर दोगे इसको भी आप neglect कर दोगे neglect करने का मतलब आप इसको गरणाम ही नहीं लेगी क्योंकि जो प्रश्ण में दिया है उसके विपरी था गया यह तो तो आपके पास केवल एक कैस रह गया कि ठीटा वराबर नभ्य अंस अर्थाथ A और B vector के बीच में नभ्य अंस का कौण है तो इसलिए अब आप बोल सकते हैं कि A vector तथा B vector परस पर लंभवत होंगे और यही आपको basically सिद्धिभी करना था अब देखिए प्रश्ण संख्या 16 पर हम आते हैं आपको बोला गया कि 16 से 19 तक के प्रश्णों में सही उत्तर का चैन कीजिए जहांपर प्रश्ण संख्या 16 को पढ़ने पर आपको दिया हुआ है कि यदि दो सदिसों A vector और B vector की बीच का कॉन ठीटा है तो A vector dot B vector greater than or equal to 0 होगा यदे और आप देखिए आपके पास 4 विकल्प है विकल्प A, B, C तथा D और सही उत्तर का आपको chain कर देना है तो सबसे पहले तो आप ये देखो कि आपको जो कॉन दिया गया है वो ठीटा दिया गया है और ये A vector dot B vector की बात हो रही है dot product मतलब अधिस गुड़नफल की तो देखिए आपने सीखा था यदि दो vector का हम अधिस गुड़नफल करते हैं तो यह आएगा vector A का परमाण गुड़न vector B का परमाण गुड़न cos उनकी बीच में जो angle होता है उसका cos तो angle थीटा है यहाँ पर थीटा कर दिया अब आप देख रहे हैं अगर ये देखो formula होता था तो इसको हम माल लो कर संक्या एक माल लेते हैं अब प्रशना नुसार हम देखते हैं कि आपके पास तुद बोला गया है कि A vector dot B vector ये greater than or equal to 0 है इसका मतलब ये वाली value 0 या 0 से बड़ी है तो अर्थात दाई value भी 0 या 0 से बड़ी हो जाएगी तो अब आप ये देखो कि किसी भी vector का परिमाड हमेशा उस vector की लंबाई को पर्शलित करता है और लंबाई आप जानते हमेशा धनात्मा की होगी तो आपको ये समझ में आता है कि ये सब value तो positive ही होगी तो ये भी positive, ये भी positive cost theta के बारे में हमें नहीं पता लेकिन यहाँ ये 0 से बड़ा है तो ये positive है, इसका मतल़ हम लिख सकते हैं कि यहाँ से cost theta 0 से बड़ा आया होगा या 0 के बराबर आया होगा तो basically अब आपको इसको हल करना है अर्था त्रिकॉण में ती असमिका बन गए एक तरीके से तो cost theta 0 से बड़ा होना चाहिए तो देखिए वैसे तो आपको समझ में आ जाएगा तुरन अगर आपको नहीं भी समझ में आता है तो आप graph से समझ सकते हैं cost के graph से तो चलिए हम उससे भी आपको समझाते थे हैं यह मान लेजिए आपके पास x अच्छे और यह आपके पास देखो y एक छबने बना दिया अगर हम cost का graph बनाएं तो देखो दो vector के बीच में कौण 180 अंस्तक ही आ सकता है तो cost का आप graph बनाते हैं तो कुछ इस तरीके से आपके पास यह बनता है देखिए 0 से एक ससी के बीच में बनाएंगे कौण graph तो इसका देखो इस तरीके से यह graph आ जाएगा यह πाई हो गया यह πाई बटे 2 आ गया यह 0 आ गया अब आप देखो कि cost theta 0 या 0 से बड़ा होना चाहिए तो देखो 0 या 0 से बड़ा मतलब यह पूरी value है यह जो मैं लाल लंग से इसको cut कर रहा हूँ यह मतलब basically आपको यह वाला graph लेना होगा तो आप देख रहे हैं इसका मतलब जो theta है वो 0 से लेकर पाइवेटे 2 के बीच में होना चाहिए जहाँ पर 0 और पाइवेटे 2 भी sumblet होने चाहिए क्यों sumblet होने चाहिए क्योंकि 0 पर तो देखो 1 आ रहा है वो तो 1 से बड़ा है पाइवेटे 2 पर 0 आ रहा है यहाँ पर 0 यह 0 से बढ़ा तो यही आपका basically उत्तर हो जाएगा तो अब चुक्कि आपको तो सही विकल्प का चुनाब करना था तो आप देखिए आपके पास यह विकल्प B में दिया हुआ है अते हैं विकल्प B आपके पास सही उत्तर हो जाएगा कुश्चन नमबर 17 पर आते हैं मान लीजिए A वेक्टर और B वेक्टर दो मात्रक सादिस हैं और उनके बीच का कौन ठीटा है तो A प्लस B वेक्टर एक मात्रक सादिस होगा यदे देखिए फिर आपको यहाँ पर 4 विकल्प दे हुए A, B, C तथा D और सही विकल्प का चुनाब आपको करना है और आप देख रहे हैं विकल्प में आपके पास ठीटा दिये हुए अर्थाद आपको इनके बीच का कौन बेसिकली निकालना है तो सबसे पहले तो आप यह देखो कि आपको बोला गया है A और B वेक्टर दो मात्रक सदिस हैं मात्रक सदिस या एकाई सदिस हमने पढ़ा था यह वे सदिस होते हैं जिनका परमाड एक होता है तो आपको तुरण समझ में आया है कि वेक्टर A का परमाड एक होना चाहिए तथा vector b का पर्मार ये भी आपके पास एक होना चाहिए अब आप ये देखो कि उनके बीच का कौन ठीटा दिया हुआ है और बोला गया है कि a प्लस b ये जो एक vector होगा ये भी एक मातरक सदिस होगा ये देखो तो इसका मतलब ये आपको basically 1 दिया हुआ है अब आप देखो अगर दोना तरफ squaring करते हो तो ये आजाएगा vector a प्लस b का पर्मार का whole square बराबर 1 अब आप देखो इसको कुछ एक तरीके से लिख सकते हो और वो तरीका है आपके पास a प्लस b vector dot product a प्लस b vector अब ये हम समय लेते हैं कि आखिर हमने कैसे लिखा है अब ये देखो कि आखिर हमने इसको कैसे लिख दिया आपने सीखा था कि vector a dot vector a ये आपके पास होता है vector a के पर्मार का whole square अर्थाथ यदि एक vector का खुद से अगर हम अधिस गुणनसल करते हैं वो खुद के पर्मार के whole square के बराबर आता है तो अगर मैं यहां से उल्टा लिखूँ तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं तो यहां पर a plus b के पर्मार का whole square था इसलिए मैंने a plus b का a plus b से अधिस गुणनसल कर दिया है यहां पर अब देखो अब यहां पर हम अधिस गुणनसल करते हैं तो a का a से अधिस गुणनसल करेंगे तो a vector dot a vector आपके पास आ गया plus a vector का b vector से करोगे तो a vector dot b vector आ गया यहां से plus b vector का a vector से करोगा तो b vector dot a vector आ गया plus b vector का b vector से कर देता हूँ यहां पर बरावर एक आपके पास आ गया अब आप यहां से यह देखो कि इसको तो आप लिख सकते हो वेक्टर एक के परमाड का होले स्क्वाइर प्लस देखो इसे हम A.B लिख सकते हैं इस्थान परवर्थिच कर सकते हैं अधिस गुड़न स्वल में और यह.B पहले से दिया है तो दो गुड़ना A.B वेक्टर प्लस देखो इसको हम लिख सकते हैं वेक्टर B के परमाड का होले स्क्वाइर बरावर एक तो अब आप यह देखो कि यहां से वेक्टर A का परमाड तो एक दिया है और वेक्टर B का परमाड भी एक दिया है क्योंकि दोनों मात्रक से दिया होगी तो यह एक का होल स्क्वाइर अर्थाद एक आ गया प्लस दो गुड़ना A.B वेक्टर आ गया प्लस यह भी देखो आपके पास एक आ गया बरावर एक आ गया अर्थाद माइनस एक तो अब आपको A.B अगर आप निकालना चाहोगे तो देखो यह माइनस एक है और यह दो से आप भाग कर दोगे तो माइनस एक बटे दो आ गया अब आप यह देखो इसको लिखने का एक तरीका और था आपने फॉर्मिला पढ़ा था कि यदि दो वेक्टर A और B का हम अधिस गुणान फ़ल करते हैं तो आता है वेक्टर A का परमाड गुणा वेक्टर B का परमाड गुणा कॉस ठीटा अर्थाद उनके वीच का कौन तो इस तरीके से अब आप यह देख रहे हो कि यहाँ पर अगर आप फॉर्मिला लगाओगे यह वाला तो यह आजाएगा वेक्टर A का परमाड गुणा वेक्टर B का परमाड गुणा कॉस ठीटा बराबर माइनस एक बटे दो आप देखो कि आपको तो बोला गया वेक्टर A का परमाड और वेक्टर B का परमाड एक है तो देखो ये भी एक हो गया ये भी एक हो गया तो गुणा करने पर एक आगया अर्थाद कॉस ठीटा बराबर माइनस एक बटे दो आ गया अते हैं, यहां से आपके पास ठीटा आ जाएगा दो पाई बटे तीन और ठीटा ही आपके पास वेक्टर A तथा वेक्टर B के बीच का कौन था जो के आपसे पूछा गया था तो इस तरीके से यह आपका फाइनल उत्तर हो जाएगा तो अब देखिए, आपको तो सही विकल्प का चुनाव करना था तो आप देखिए, टू पाई बटे तीन आपके पास विकल्प D में दिया हुआ है अते हैं, विकल्प D आपके पास सही उत्तर हो जाएगा चलिए, अब हम प्रशन संख्या 18 पर आ जाते हैं प्रशन संख्या 18 में आपको बोला गया है कि i.j x k plus j cap dot i cap cross k cap plus k cap dot i cap dot sorry, cross j cap का मान है तो सबसे पहले तो आप ये देखिए, कि आपके पास प्रशन कुछ इस तरीके से दिया हुआ i cap dot j cap cross k cap plus j cap dot i cap cross k cap plus k cap dot i cap cross j cap यहाँ पर भले ही आपको dot नहीं देख रहे होंगे, लेकिन इस सबकी जागे dot हैं इस बात का आप विसे जान रखें तो अब आप ये देखो, कि सबसे पहला और दिश्व तो आपका ये रहना चाहिए, कि कैसे भी हम j cross k को पता कर सकते हैं i cross k को पता कर सकते हैं, और i cross j को पता कर सकते हैं तो देखिए हमने cross product अर्था सदेज गड़नसल के दो तरीके आपको बताए थे और वो दो तरीके कुछ इस तरीके से पहला तरीका अगरम देखें तो असमें मैं आपको बताया था कि i j k जो होते हैं, ये आपके पास हमेशा एक वरत्ती अकरम में चलते हैं इसका मतलब कुछ इस तरीके से अगर ये वरत्त है, तो उसमें i j k चलेंगे जैसे यह i है, यह j cap हो गया, और यह k cap हो गया, तो अगर आप यह देखो, देखो मैं यहीं पर आपको करके दिखाता हूँ इसे, यहाँ पर देखे, i cap तो पहले से यह, dot, अब देखो j cap cross k cap को अभी हम बताएंगे आपको, plus, j cap देखो आपके पास यह है, इसको भी हम बताए आप देखो, j cross k है, तो j cross k आप इसी दिसा में आगे बढ़ रहे हैं, पहले j है, फिर k है, तो इधर बढ़ रहे हैं, और आप देख रहे हैं, आपने किसी को भी लांगार नहीं है, बीच में, साथ कोई भी बीच में नहीं है, gap कुछ ही नहीं हुआ, तो सीधे यह i के बरा minus j के पाज आएगा, अब i cross j है, तो आएगा तो देखो k, अब यह नहीं पता, minus का आएगा या plus का आएगा, तो i cross j के लिए, अब आप देखोगे, i से j की तरफ बढ़ो, तो i से j में जब आप जा रहे हो, तो बीच में कुछ भी आपके पास आया ही नहीं, तो इसलिए कि अब एक दो, और यह minus एक, तो यह आपके पास एक के बराबर आ गया, अते हैं, विकल्प c, आपके पास सही उत्तर हो जाएगा, अब यहाँ पर हम समय लेते कि आकर दूसरा में थार्मने क्या बताये तो उससे भी आप इसको कर सकते थे, बहुत आसानी से, तो देखिए उस तो जे वाले वेक्टर में आई केप का गुड़ांग 0 होगा, जे केप का गुड़ांग 1 और के केप का गुड़ांग 0, फिर क्रॉस के केप है, तो यहाँ पर 1 और यह सब 0 आ गया, तो देखो, यह आपके पास आ जाएगा, आई केप, 1-0, प्लस, देखो, जे केप में तो यह 0 आ गया, और केप में करोगे, यह भी आपके पास 0 आ गया, तो इस तरीके से देखो, यह आई केप आ गया, अब इसी तरीके से बात चलती है, तो यहाँ पर आप आई क्रॉस के करोगे अब, तो आई जे के लिखोगे यहाँ पर, लिखने का तरीका तो वही है, अब i पहले लिखा है मतलब यहाँ पर 1 0 0 है अब k cap है मतलब k का गुणांग तो 1 है बाकी कोई है ही नहीं तो यह सब 0 आपने लिख दिया तो देखो i cap 0 का 1 से गुणा किया minus 0 का 0 से गुणा किया तो 0 आया minus j cap अब देखो आप 1 का 1 से गुणा करोगे 1 0 का 0 से गुणा करोगे तो 0 तो 1 में से 0 करणाओगे तो 1 plus k cap यह आपके पास 1 minus 1 का गुणा 0 से करोगे तो 0 और 0 का गुणा 0 से करोगे तो भी 0 तो इस तरीके से यह minus का j cap आ गया तो आपने देखा minus का j cap आपके पाथ आया था अब i cross j कर लेते हैं तो i cross j के लिए आप देखो i j k तो लिखोगे लिखोगे अब यहाँ पर देखो i cross j करना है मतलब 1 0 0 0 1 0 तो देखें i cap के साथ लिखेंगे 0 minus 0 0 आ गया minus j cap यह भी 0 आ गया प्लस k cap यह आपके पास 1 minus 0 आ गया अर्थात k cap आ गया तो आपने देखा यह cake आ पागया तो इस तरीके से मैंने आपको देखो दोनों तरीके से बता दिया कि j cross k कमान या तो आप ऐसे देख लें व्रत में जैसे हम चलते हैं या फिर हम इस तरीके से देख सकते हैं जैसे हम आप वियू का सांडिक निकाल देते किसी भी आभियूगा तो आपके पास ये प्रश्ण संख्या 18 का उत्तर हो जाएगा एक अर्थात विकल्प C अब हम देखिए अगले अर्थात सबसे अंतिम प्रश्ण पर आ जाते हैं इस प्रश्णावली के प्रश्ण संख्या 19 पर आपको यहाँ पर बोला गया है कि यदि दो सजिसों A vector और B vector के बीच का कॉर्ण ठीटा है तो A dot B का परमाड बराबर A cross B का परमाड है जब ठीटा बराबर है तो अब देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपको बोला गया है कि vector A dot product vector B इसका परमाड बराबर vector A cross vector B इनका परमाड और इनके बीच में बोला गया है A और B के बीच में कौर्ण ठीटा है तो आप जानते हैं कि सबसे पहले तो हम formula लिख लेते हैं vector A dot vector B अर्थाथ अदिस गोड़न स्वाल आपके पास होता है vector A का परमाड vector B का परमाड cos ठीटा इसी तरीके से A cross B हम समय लेते हैं तो यह होता है vector A का परमाड vector B का परमाड sin ठीटा और n-cap यहाँ पर n-cap समझते हैं n-cap A और B के लंबवत एकाई सदेस होता है keval इसका keval और keval इतना मतलब होता है एकाई सदेस है और यह दिसा परदान करता है keval तो अब यह देखो यहाँ पर आपके पास हो जाएगा यह देखो परमाड का चिन तो आपके पास लगाई रहेगा यह आगया vector A का परमाड vector B का परमाड cos ठीटा और फिर देखो परमाड का चिन बराबर देखो परमाड का चिन आपने बहार लगाई दिया A x B देखो यह आपके पास यहा हुआ है Vector A का परमाड Vector B का परमाड Sin Qt और यह N cap इसका परमाड आपने हैं कर दिया अब सबसे पहले आप इस बात को ध्यान रखें कुछ आत्रों को यह confusion होगा कि अगर हम आपसे बोलाएं कि 5 का परमाड नकाली है तो 5 तो देखो अचर रासी है तो 5 का परमाड तो 5 ही आ जाएगा तो अब यह देखो यह भी एक अचर रासी होती है परमाड मतलब लंबाई यह भी लंबाई है यह भी एक fix value होगी अचर रासी तो पूरी बेसिकली अचर रासी है यह हम बोल सकते कोई constant value होगी, तो इसका परमाण मतलब यही आ जाएगा, यह आ गया vector A का परमाण, vector B का परमाण cos theta, बरावर, अब देखो, यह तो एक fix value होगी, vector A का परमाण, vector B का परमाण और sin theta, तो आप इसको तो तुरंत ऐसे भाहर कर दो, अब बात आती, n cap, n cap तो एक दिशा को परतसित करता है, यह सदिस है, तो अब n cap का आपको परमाण करना पड़ेगा, basically, क्योंकि हमने आपको यह भी बताया था, कि अगर कहीं पर आपको दिया हूँ बी और दाएभक्च में भी तो गैंसल हो गया, vector B का परमाण बाएभक्च में भी और दाएभक्च में भी थो यह भी गैंसल हो गया, इस तरीके से देखो यह cos theta बचा, यहाँ देखो यह sin theta तो ही, अब ए वे n cap है, इसका परमाण है, n-cap, देखो n-cap जो होता है, वो होता है, एकाई सदिस, तो परमार एकाई सदिस है, इसके लिए परमार तो एक ही आएगा, तो इसलिए आपने गुणा एक कर दिया तो अब देखो cos theta को अगर हम पच्छांतर कर दें, तो यह आ जाएगा एक बराबर sin theta बटे cos theta, तो sin theta बटे cos theta, यह तो 10 theta होता है, अर्थाद 10 theta एक के बराबर आ गया, तो अगर 10 theta एक के बराबर आ गया, तो आपके पास theta कमान pi बटे 4 अर्थाद 45 अंस हो जाएगा, तो यही आपको basically theta निकालना था, जो कि a vector और b vector के बीच का कौन था, तो इस तरीके से आपके पास दोनों के बीच का कौन आ गया है, pi बटे 4 या हम बोल सकते 45 अंस, अब चुंकि आपको तो सही विकल्प का चुनाब करना था, तो आप देखी, आपके पास विकल्प b में बोला गया है कि कौन है जो pi बटे 4 के बराबर है, तो इस तरीके से आपके पास विकल्प b बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा,